हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग। तो आज पूरी तरीके से रिवीजन करेंगे रिटायरमेंट ऑफ ए पार्टनर का। बहुत सारे बच्चे हैं क्लास जो एडमिशन रिटायरमेंट का क्लास एक रिस्क लेके चल रहे हैं, तो मैं यही सजेशन दूंगा कि रिस्क बिल्कुल भी मत लो, दोनों चैप्टर को अच्छे से कर लो। वन शॉट रिवीजन के अंदर आज हम अच्छे से पूरे चैप्टर का विद एडजस्टमेंट ऑफ कैपिटल सब कुछ रिवीजन करेंगे। स्टार्ट करते हैं रिटायरमेंट ऑफ ए पार्टनर। सबसे पहली चीज, ए बी सी तीन पार्टनर है। कोई पार्टनर बिजनेस को छोड़ के जाना चाहता है, उसे एक नोटिस देना है, क्लास में छोड़ के जाना चाहता हूँ, और उस दिन से उसकी लायबिलिटी खत्म हो जाएगी। और जो पार्टनर छोड़ के जाता है उसको हम लोग बोलते हैं रिटायरिंग पार्टनर या आउटगोइंग पार्टनर। जो बच जाते हैं दे आर कॉल्ड रिमेनिंग और गेनिंग पार्टनर, क्योंकि उसके जाने से रिमेनिंग पार्टनर को फायदा होगा, वो गेन करेंगे, they are called gaining partner. तो हमें नई रेशियो कैसे निकालना है और गेनिंग रेशियो कैसे निकालना है। सबसे पहले गेनिंग रेशियो का जो फॉर्मूला है वो है new ratio minus old ratio. इस चैप्टर में जो गेनिंग रेशियो का फॉर्मूला आ गया वो क्या आया class, new ratio minus old ratio, आपका गेनिंग रेशियो आ जाएगा इजीली। और नई रेशियो कैसे निकालें क्लास, नई रेशियो निकालने के हमारे पास दो तरीके हैं। सबसे पहला है सिंपल केस और दूसरा केस है अक्वायर्ड केस। तो जो सिंपल केस है उसके अंदर होता क्या है कि ए बी सी तीन पार्टनर्स हैं, ए बी सी तीन पार्टनर है, बी जो है वो छोड़ के जा रहा है, मान लो इनकी रेशियो है three ratio two ratio, B छोड़ के जा रहा है तो थ्री रेशियो वन, ये क्लास आ गया आपका थ्री रेशियो वन, यही आपका क्या क्लास आ गया न्यू रेशियो, यही आपका गेनिंग रेशियो। सिंपल केस बड़ा ही सिंपल है, जो पार्टनर छोड़ के जा रहा है क्लास उसको हटा दो, जो रिमेनिंग पार्टनर बचे क्लास उनकी रेशियो थ्री रेशियो वन है, वही न्यू रेशियो है, वही गेनिंग रेशियो है। ऐसे केस में अगर ये रेशियो ना देकर एक फ्रैक्शन दिया हो तीनों का, तो सबसे पहले डिनोमिनेटर को बराबर करके आपको एक रेशियो बनाना है। जब आप एक रेशियो बना लोगे क्लास, तब आपने क्या करना है क्लास, उस रेशियो में जो छोड़ के जा रहा है उसको हटा दो, यही आपकी न्यू रेशियो है, यही आपकी गेनिंग रेशियो है। अब अक्वायर केस के अंदर प्रॉब्लम क्या है, अगर मैं इसी क्वेश्चन को अक्वायर केस में बात करूं तो इसी क्वेश्चन में क्लास ए बी सी तीन पार्टनर है, रेशियो थ्री टू वन है, बी जा रहा है छोड़ के तो बी का हिस्सा कितना है टू बाई सिक्स, ठीक है, बी जा रहा है छोड़ के तो बी का हिस्सा है टू बाई सिक्स, बी अपना हिस्सा देकर जाएगा ए और सी को, ये पक्की बात है, वो देकर ही जाएगा ए और सी को, ये तो हंड्रेड परसेंट है। हर केस में जो भी पार्टनर छोड़ के जा रहा है वो रिमेनिंग पार्टनर को अपना शेयर देकर ही जाएगा। अगर क्वेश्चन कहता है कि भी अपना हिस्सा जो, जो है सीधे ए को दे रहा है तो सीधे बी का हिस्सा ए में जुड़ जाएगा, बी अपना हिस्सा सी को दे रहा है तो बी का हिस्सा सी में जुड़ जाएगा, बी अपना हिस्सा ए और सी को बराबर बराबर दे रहा है तो इसके हिस्से का बराबर बराबर करेंगे वन रेशियो वन, यही गेनिंग रेशियो होगी। ये अपना हिस्सा रिमेनिंग पार्टनर को जिस रेशियो में देके जा रहा है उसी को गेनिंग रेशियो बोलते हैं। तो गेनिंग रेशियो क्लास आएगी वन रेशियो वन और टू बाई सिक्स का one by two, two by six का one by two, one by six इसमें जोड़ दोगे, वन बाई सिक्स इसमें जोड़ दोगे और ए और सी की नई रेशियो आ जाएगी, ठीक है। क्वेश्चन कहता है ये अपना हिस्सा थ्री रेशियो वन में देके जाएंगे तो थ्री रेशियो वन आप, आपकी गेनिंग रेशियो होगी और बी का जो भी हिस्सा उसका थ्री बाई फोर निकाल के ए में जोड़ दोगे, बी का जो भी हिस्सा है उसका वन बाई फोर निकाल के सी में जोड़ दोगे। क्वेश्चन क्या आएगा, बी अपना हिस्सा थ्री रेशियो टू में देके जा रहा है तो गेनिंग रेशियो थ्री रेशियो टू होगी, बी अपना हिस्सा थ्री बाई, बी अपने हिस्से का थ्री बाई फाइव ए को दे देगा, बी अपने हिस्से का टू बाई फाइव सी को दे देगा।
बट अगर क्वेश्चन में सिर्फ कह रहा है कि बी रिटायर हो रहा है बस और कुछ भी नहीं लिखा, तो इस केस में ए और सी को वो किस रेशियो में देके जाएगा, इनकी ओरिजिनल रेशियो में, यानी कि थ्री रेशियो वन। अगर क्वेश्चन में कुछ नहीं लिखा तो जो पार्टनर छोड़ के जा रहा है वो अपना शेयर रिमेनिंग पार्टनर्स को देके जाएगा उन्हीं की ओरिजिनल रेशियो में, जो कि है थ्री रेशियो वन, यानी कि थ्री बाई फोर और वन बाई फोर। तो बी का हिस्सा कितना है क्लास, टू बाई सिक्स का three by four, two by six का वन बाई फोर। तो ये ए और ये सी क्लास, ये ए में जोड़ देना क्लास, ये सी में जोड़ देना आ जाएगा। और पक्की बात है, तुम करके देख लो, अभी वीडियो पॉज करो, बी छोड़ के जा रहा है, कुछ नहीं लिखा है तो बी अपना हिस्सा ए और सी को देके जाएगा उन्हीं की ओरिजिनल रेशियो में, जो कि थ्री रेशियो वन है, three by four one by four, वही गेनिंग रेशियो है, प्रूफ कर दिया मैंने, देखो ये रहा। और वही न्यू रेशियो आएगा, तुम एक काम करो ऐड करके देख लो, न्यू रेशियो भी सेम टू सेम वही आएगा। कमेंट करके मुझे बताना आ रहा है कि नहीं। थ्री बाई सिक्स टू और वन बाई सिक्स है, इसमें जोड़ देना क्लास, ये सॉल्व करके सिक्स अपॉन ट्वेंटी फोर और two upon twenty four add कर देना, नई रेशियो आपकी थ्री रेशियो वन ही दिखेगी। और न्यू मिल गया, ओल्ड मिल गया, तो गेनिंग रेशियो फॉर्मूला लगाओ, new ratio minus old ratio, वो भी थ्री रेशियो वन दिखेगा। तो कई बच्चे मुझे बोलते हैं सर इसको आपने एक्सप्लेन कैसे करना है, तो ये एक्सप्लेन है। हर एक क्वेश्चन के अंदर जो भी पार्टनर रिटायर हो रहा है वो अपना शेयर रिमेनिंग पार्टनर को पक्की बात है देकर जाएगा। वो जिस रेशियो में रिमेनिंग पार्टनर को अपना शेयर देकर जाएगा, या जो पुराने पार्टनर्स हैं वो नए जो छोड़ के जा रहा है उससे जिस रेशियो में लेंगे उसी को हम लोग बोल, बोलते हैं क्या है, गेनिंग रेशियो। और क्वेश्चन में अगर कुछ नहीं लिखा है इसका मतलब जो पार्टनर छोड़ के जा रहा है वो रिमेनिंग पार्टनर को उन्हीं के शेयर में क्लास, उन्हीं की रेशियो में, उनकी जो ओरिजिनल रेशियो है उसमें वो देगा, राइट। तो अब देखते हैं क्लास क्वेश्चन सॉल्व करते हैं क्या है इसमें। आर एस एम तीन पार्टनर्स हैं, इनकी रेशियो है two by five, two by five, one by five. M decide to retire from the firm. R S M ratio है two by five, two by five और वन बाई फाइव, और लिखा है M decide to retire from the business and his share is taken by R and S. M जो है वो रिटायर हो रहा है बिजनेस से, बिजनेस को छोड़ के जा रहा है एम, ठीक है, और उसका हिस्सा कौन ले रहा है क्लास, एम का हिस्सा तो वन बाई फाइव है, और एम का शेयर ले रहे हैं क्लास आर और एस, किस रेशियो में, one ratio two. So gaining ratio जो आएगी आपके सामने वो आएगी वन रेशियो टू, यही गेनिंग रेशियो है, बट मैं निकाल के तुम्हें दिखाऊंगा न्यू रेशियो इससे। तो वन बाई फाइव का one by three, one by five का टू बाई थ्री, तो वन अपॉन फिफ्टीन और टू अपॉन फिफ्टीन, ठीक है। तो आर का जो शेयर है अगर आप देखोगे आर का, वो कितना है क्लास, टू बाई फाइव, कितना और मिल गया इसको वन बाई फिफ्टीन। एस का शेयर कितना है टू बाई फाइव, कितना क्लास और मिल गया टू बाई फिफ्टीन। एलसीएम क्लास आएगा फिफ्टीन, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, थ्री टू जा six plus one seven by fifteen. ये क्लास आएगा फिफ्टीन, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, थ्री टू जा six plus two eight upon fifteen. So new ratio will be seven ratio eight. इस तरीके से क्लास आपकी न्यू रेशियो निकलेगी। अगर ये आएगा तो पक्की बात है आपके एमसीक्यू के फॉर्म में ही आपसे पूछा जाएगा नई रेशियो, राइट। कोई दिक्कत परेशानी क्लास यहाँ तक मुझे बताओ।
यहाँ तक सारा समझ आ गया अच्छे से, नई रेशियो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं। अब आप, आप इसको फॉर्मूला लगाओ, न्यू माइनस ओल्ड, पक्की बात है गेनिंग रेशियो वन रेशियो टू ही आएगा। तो बड़े बड़े क्वेश्चनों में क्लास आप ऐसे शॉर्टकट, आपको सॉल्व तो करना नहीं है एमसीक्यू में, ऐसे आप शॉर्टकट देख सकते हो। क्वेश्चन में जो छोड़ के जा रहा है वो रिमेनिंग पार्टनर को वन रेशियो टू में देके जा रहा है, तो वन रेशियो टू जो है वो सेम टू सेम क्या आ जाएगा क्लास, वन रेशियो टू ही आपका, अ, जो है न्यू रेशियो आराम से, अ, गेनिंग रेशियो आराम से कैलकुलेट हो जाएगा। देख के टिक कर देना। नेक्स्ट, चिंतन, मनी और अमर सी एम ए, इनकी रेशियो कितने हैं? चार तीन सात दो नौ, four by nine, three by nine और two by nine. Amar decide to retire from the firm, Chintan took, Amar जा रहा है क्लास छोड़ के, है ना, अमर जा रहा है और उसका हिस्सा कितना है class, two by nine. Chintan took five by nine of Amar share, जो चिंतन है वो अमर के शेयर का फाइव बाई नाइन ले रहा है। तो आप मुझे बताओ क्लास, मन्नी जो है या मानी जो है वो कितना लेगा इस टू बाई नाइन का? अगर चिंतन ने फाइव बाई नाइन ले लिया तो जो मनी लेगा वो कितना लेगा, फोर बाई नाइन। बैलेंस अभी नौ में से पाँच हिस्से सी ने ले लिया तो बच्चा कितना, नौ में से पाँच हिस्सा उसने ले लिया तो चार हिस्से ही तो बचा। तो ये क्लास आएगा ten upon eighty one, eight upon eighty one. पहले जो चिंतन का शेयर था वो था फोर बाई नाइन, ऐड कर दो टेन अपॉन एट्टी वन, और गेनिंग रेशियो तो क्लास वही है five by nine four by nine, तो गेनिंग रेशियो आ गया आपका क्लास फाइव रेशियो फोर। ये हो गया सी। एम का था कितना, थ्री बाई नाइन, कितना ऐड कर दोगे एट अपॉन एट्टी वन, एलसीएम क्लास आएगा एट्टी वन, नाइन नाइन जो एट्टी वन, नाइन फोर जो थर्टी सिक्स प्लस टेन, ये आएगा फोर्टी सिक्स अपॉन एट्टी वन, ये आएगा एट्टी वन, नाइन नाइन जो एट्टी वन, नाइन थ्री जो ट्वेंटी सेवन प्लस एट, कितना आएगा twenty seven, twenty eight, twenty nine, forty, forty one, forty two, forty three, forty four, forty five, forty five हो गया क्लास फोर्टी सिक्स रेशियो फोर्टी फाइव। ये क्लास आ गया आपका क्या, न्यू रेशियो। और गेनिंग रेशियो क्या है, फाइव रेशियो फोर, बिकॉज जो ए है वो अपने हिस्से का फाइव बाई नाइन सी को देके जा रहा है और फोर बाई नाइन एम को देके जा रहा है, यानी कि फाइव रेशियो फोर आ गया आपका गेनिंग रेशियो। इस तरीके से क्लास नई रेशियो और गेनिंग रेशियो को आपको कैलकुलेट करना है बेसिकली इस चैप्टर के अंदर, जो एक नंबर में क्वेश्चन आएगा। अब आते हैं ट्रीटमेंट ऑफ गुडविल। क्लास मैं इसे कहूँगा हंड्रेड परसेंट ये टॉपिक आएगा ही आएगा। तो जब भी हम बात करते हैं गुडविल की तो दो तरह की गुडविल होती है। कितने तरह की क्लास गुडविल है? दो तरह की गुडविल होती है। सबसे पहला जो गुडविल है क्लास, सबसे पहली जो गुडविल होती है गुडविल इन बैलेंस शीट, ठीक है, goodwill in balance sheet, balance sheet के अंदर जो गुडविल है जिसको आप लोग एग्जिस्टिंग गुडविल कहते हो, ठीक है, बैलेंस शीट के अंदर जो गुडविल है उसको आप एग्जिस्टिंग गुडविल कहते हो। तो अगर आपके बैलेंस शीट के अंदर गुडविल दे रखी है तो रूल हर एक चैप्टर के अंदर कॉमन होता है। अगर आपको बैलेंस शीट के अंदर गुडविल दे रखी है तो it will be written off. इसको क्या करना है क्लास आपने, रिटर्न ऑफ, राइट ऑफ करना है। और राइट ऑफ करने की एंट्री क्या होती है class, old partners capital account debit to goodwill in old ratio. Admission जैसा ये same to same, old partners capital account debit to Goodwill account being goodwill written off in old ratio, ये कॉमन है हर जगह। तो अगर कभी भी आपको बैलेंस शीट के अंदर गुडविल दे रखी है तो आपको उसे राइट ऑफ करना है, और राइट ऑफ करने की एंट्री होगी class old partners capital account debit to goodwill being goodwill written off, आप राइट ऑफ कर दोगे। सेकंड चीज जो है, if goodwill in additional point, ठीक है, इफ गुडविल इन एडजस्टमेंट्स यानी कि एडिशनल पॉइंट। अब जो पार्टनर छोड़ के जा रहा है वो भी तो बिजनेस से अपने हिस्से की गुडविल को लेकर जाएगा, तो अगर गुडविल एडिशनल पॉइंट में है तो आप क्या करोगे, उसकी एंट्री पास करोगे रिमेनिंग टू रिटायरिंग। आप इसे रिमेनिंग बोलो या गेनिंग बोलो, बिकॉज जो बच जाते हैं वो गेन करते हैं। टू रिटायरिंग, आप इसे रिटायरिंग बोलो या सेक्रीफाइसिंग बोलो, बात बराबर है। कई लोग इसको गेनिंग टू सेक्रीफाइसिंग, कई लोग रिमेनिंग टू रिटायरिंग बोलते हैं। और ये एंट्री होगी गेनिंग रेशियो में, मतलब कि अगर एडिशनल पॉइंट में गुडविल है तो तुमको गेनिंग रेशियो निकालना पड़ेगा ताकि तुम रिमेनिंग टू रिटायरिंग या gaining to sacrificing entry pass कर सको इन गेनिंग रेशियो। इसके लिए कुछ स्टेप्स होते हैं बेटे, पक्का आता है इसलिए मैं टाइम दे रहा हूँ इसको अच्छे से। इसके लिए क्लास तीन स्टेप्स हैं। सबसे पहले गेनिंग रेशियो निकालो, दूसरा है क्लास रिटायरिंग पार्टनर गुडविल निकालो, जो छोड़ के जा रहा है उसके हिस्से की कितनी गुडविल है, फिर क्लास आप एंट्री पास करो। तो सबसे पहले गेनिंग रेशियो निकालना है, फिर जो छोड़ के जा रहा है उसकी कितनी गुडविल है वो निकालना है, फिर क्लास आपको एंट्री पास करनी है। This is called treatment of goodwill. अच्छा, एक क्लास ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत प्यारा क्वेश्चन है क्लास, इनडायरेक्ट क्वेश्चन है। इसमें भी क्लास मैं आपको बता दूं, अगर मैंने आपको थोड़ी देर पहले क्या बताया था या याद करो, ये दोनों को जिस रेशियो में देके जा रहा है वही रेशियो गेनिंग रेशियो है। जो पार्टनर छोड़ के जा रहा है वो रिमेनिंग पार्टनर को जिस रेशियो में देके जा रहा है वही रेशियो क्या है क्लास आपका गेनिंग रेशियो है। मेरी बात समझ आई? ये रेशियो क्या है क्लास आपका फाइव रेशियो फोर, वही आपका गेनिंग रेशियो है जिस रेशियो में देके जा रहा है। दूसरी बात, इस क्वेश्चन में मैंने आपको बताया कि जो गुडविल की एंट्री होती है वो भी किस रेशियो में होती है, गेनिंग रेशियो में होती है। तो यहाँ पे देखो इसमें कह रहा है पी क्यू आर तीन पार्टनर है, रेशियो है थ्री टू वन, आर छोड़ के जा रहा है by selling his share of profit to P and Q, अपना हिस्सा पी और क्यू को बेच के जा रहा है, दे के जा रहा है, बात बराबर है। जो छोड़ के जा रहा होता है वो रिमेनिंग पार्टनर को दे के जा रहा है। कितना कितना, नब्बे, साठ और डेढ़ लाख, मतलब उसको डेढ़ लाख मिलेंगे, नब्बे और साठ। तो अगर आप इसकी रेशियो देखो तो नाइन रेशियो सिक्स, यही गेनिंग रेशियो है, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री थ्री टू जा सिक्स, तो थ्री रेशियो टू क्लास आ गया आपका क्या, गेनिंग रेशियो। तो जो गेनिंग रेशियो आपके पास निकल कर आया है वो कितना आया class, three ratio two, sorry, जो गेनिंग रेशियो निकल कर आया वो आ गया आपका कितना, three ratio two. Find out new ratio of P और क्यू, न्यू रेशियो निकालना। तो मेरी बात समझना, एमसीक्यू में आएगा टिक मार्क वाले में, तो आप कैसे करोगे। <clears throat> देखो थ्री बाई सिक्स कौन छोड़ के जा रहा है क्लास, आर या आर जा रहा है, थ्री बाई सिक्स और टू बाई सिक्स ऐड करोगे, जो छोड़ के जा रहा है उसका हिस्सा कितना है क्लास, वन बाई सिक्स, वो दोनों को दे के जा रहा है three by five two by five, तो वन बाई सिक्स का थ्री बाई फाइव <clears throat> इसमें जोड़ दो, जो कि क्लास कितना बनेगा, थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, वन अपॉन टेन, और वन बाई सिक्स का टू बाई फाइव, तो टू वन जा टू, टू थ्री जा six, one upon fifteen, one upon fifteen. अब दस और छः का एलसीएम कितना क्लास आएगा, थर्टी, है ना, दस और छः का एलसीएम क्लास कितना आएगा? थर्टी। अब छः पंचे तीस, पाँच तीन पंद्रह प्लस टेन थ्री जा थर्टी, थ्री वन जा थ्री, एटीन अपॉन थर्टी हो गया। ये भी एलसीएम थर्टी आएगा। सिक्स फाइव जा थर्टी, फाइव टू जा टेन, ठीक है, फाइव टू जा टेन, फिफ्टीन टू जा थर्टी, टू वन जा two, twelve upon thirty, eighteen ratio twelve आ गया क्लास आपका, एटीन रेशियो ट्वेल्व। छः के पाड़े से काटो, छः दूनी बारह, छः तीन अठारह। कोइंसिडेंस है क्लास की जो गेनिंग रेशियो निकल कर आया वो भी, सॉरी जो न्यू रेशियो निकल कर आया वो भी थ्री रेशियो टू ही निकल कर आ गया। हमेशा आप क्लास कोई कोइंसिडेंस ही समझ लो कि न्यू रेशियो भी थ्री रेशियो टू और गेनिंग रेशियो भी थ्री रेशियो टू, बट इसका रूल मत बना देना कि हमेशा ऐसे ही होता है। ये इस क्वेश्चन में आ गया है, बट आपको कैलकुलेट करके देखना पड़ेगा जैसे मैंने किया। अरमान, अनूप और सुशांत तीन पार्टनर से रेशियो है three by six, two by six, one by six, ठीक है, three by six, two by six और वन बाई सिक्स। आगे लिखा हुआ है सुशांत रिटायर हो गया, सुशांत छोड़ के चला गया। New ratio between Armaan Anoop जो है वो वन रेशियो टू है। अरमान और अनूप का जो न्यू रेशियो है वो है वन रेशियो टू। तुमको न्यू रेशियो दे रखा है <clears throat> तो तुम एक काम करो, गेनिंग रेशियो निकालो, new ratio minus old ratio. Armaan, Armaan, Anoop और सुशांत, <clears throat> अरमान, अनूप, सुशांत, ये तीन पार्टनर्स हैं। कौन जा रहा है? अरमान और अनूप। सुशांत तो छोड़ के जा रहा है, उसको तो हटा ही दो। इन दोनों की आपने गेनिंग रेशियो निकालनी है, जिसका फॉर्मूला है न्यू माइनस ओल्ड। तो न्यू है वन बाई थ्री, न्यू है टू बाई थ्री, अरमान का ओल्ड है थ्री बाई सिक्स, इसका है टू बाई सिक्स। एलसीएम आएगा सिक्स, <clears throat> थ्री टू जा, थ्री टू जा सिक्स, है ना, माइनस थ्री, ये माइनस वन बाई सिक्स आ गया। एलसीएम आएगा सिक्स, थ्री टू जा सिक्स, फोर में से टू गया तो ये आएगा क्लास कितना, थ्री टू जा six, four minus two, two by six. तो ये गेनिंग रेशियो अगर किसी पार्टनर का नेगेटिव आ रहा है, इसका मतलब वो गेन नहीं कर रहा है, वो क्या कर रहा है क्लास, सेक्रीफाइस कर रहा है। Sushant share of goodwill of firm thirty thousand. तो सबसे पहले तुमने गेनिंग रेशियो निकाला, फिर पूरे फर्म की जो गुडविल है वो तुम्हें दे रखा है थर्टी थाउजेंड का, तो तुम्हें सुशांत का शेयर निकालना है। सुशांत शेयर ऑफ गुडविल वो कितना आएगा क्लास, थर्टी थाउजेंड का। जो सुशांत का शेयर आएगा वो कितना क्लास आएगा, three two one, one by six, छः पंचे तीस, पाँच हज़ार। सुशांत का जो शेयर आएगा वो क्लास कितना आएगा, फाइव थाउजेंड। सुशांत का जो शेयर निकल कर आएगा वो आएगा क्लास कितना, पाँच हज़ार। और एंट्री, अच्छा अगर ये वन होता प्लस में, पहले मैं तुम्हें ये बता देता हूँ, मैक्सिमम केस में प्लस में आता है। अगर ये वन होता, one ratio two, one by six, two by six, one ratio two, आप एंट्री पास कर देते। Remaining to retiring, Armaan debit, Anoop debit to Sushant. Sushant को पाँच हज़ार मिलता, अरमान अनूप को जो भी मिलता one, one by three, two by three, वो हो जाता। लेकिन अगर किसी पार्टनर का माइनस में आ गया गेनिंग रेशियो, इसका मतलब वो गेन नहीं कर रहा, वो सेक्रीफाइस कर रहा है, मतलब एक पार्टनर छोड़ के चला गया फिर भी उसे घाटा हो गया, सेक्रीफाइस कर रहा है। तो अब एंट्री क्या करेंगे, हम नॉर्मल एंट्री करते हैं, तो क्या करते, अरमान Debit Anoop debit to Sushant. Sushant को कितना मिलने वाला है? पाँच हजार, और वन रेशियो टू में इसे बांटते। लेकिन जिस पार्टनर का गेनिंग रेशियो माइनस में आ जाए आप उसकी साइड को चेंज करो। सबसे पहला काम, जिस पार्टनर का गेनिंग रेशियो माइनस में आ जाए उसकी साइड को चेंज कर दो। जिस पार्टनर का गेनिंग रेशियो माइनस में आ जाए उसकी साइड को चेंज कर दो और मल्टीप्लाई करो पूरे फर्म की गुडविल से। मल्टीप्लाई किससे करोगे? पूरे फर्म की गुडविल से। तो पूरे फर्म की गुडविल कितनी है क्लास? तीस हज़ार। तीस हज़ार को छः से डिवाइड दो आएगा पाँच हज़ार। तीस हज़ार का टू बाई सिक्स करोगे आएगा दस हज़ार। ठीक है, तो एंट्री क्या होगी? Anoop debit to Sushant to Armaan. और इस तरीके से क्लास आपको एंट्री पास करनी है गुडविल की, अगर किसी पार्टनर का माइनस में आ जाता है गेनिंग रेशियो देन। आ गया समझ क्लास? अगर नॉर्मल होता तो कैसे करते, नेगेटिव आएगा तो कैसे करते, मैंने सारा बता दिया। अच्छा, अगर क्वेश्चन आपसे ये बोल दे, चेंज इन पीएसआर में भी देखा, एडमिशन में भी देखा, रिटायरमेंट में दिखा रहा हूँ, डेथ में सेम है, मैं डेथ में नहीं कराऊंगा, बिल्कुल यही सेम है, सभी चैप्टर में सेम है, तो बहुत हो गया, इसी में समझ लो अच्छे से। तो मैं करना क्या है, सबसे पहले क्वेश्चन में लिखा रहेगा pass the necessary general entry through goodwill account, pass the entry, pass the entry of goodwill by opening goodwill account, through goodwill account, by raise और written off goodwill, by raise और रिटर्न ऑफ। अगर ऐसी भाषा कभी भी लिखी रहती है तो सबसे पहले क्लास आपने गुडविल की रेज की एंट्री करनी है। ये जो गुडविल की एंट्री हमने अभी देखा ना, ये remaining to retiring in gaining ratio, उसी की एंट्री है, वो ना करके फिर ये करवाएगा। तो आप क्वेश्चन मतलब क्या करवा रहा है आपसे, बेमतलब का काम करवा रहा है, छोटी सी चीज को क्लास घुमा के करवा रहा है काम आपसे। तो गुडविल को रेज करेंगे, फिर गुडविल को रिटर्न, नेट एंट्री वही है इसकी, इन दोनों को कैंसिल करोगे वही बनेगा रिमेनिंग टू रिटायरिंग या gaining to sacrificing in gaining ratio. लेकिन नहीं, क्वेश्चन घुमा के करवा रहा है तो हम क्या करें। तो अगर गुडविल को रेज करोगे, राइट ऑफ करोगे तो एंट्री क्या करोगे? तो जब आप गुडविल को रेज करोगे तो गुडविल को रेज करने की एंट्री क्या होती है, क्योंकि गुडविल एसेट है तो आप गुडविल को डेबिट करोगे, तो goodwill account debit to partners capital account in old ratio, okay, ये हो गया रेज। और जब राइट ऑफ करोगे, असेट होता है गुडविल, रेज होगा तो गुडविल डेबिट होगा, राइट ऑफ होगा तो गुडविल को क्रेडिट करोगे टू गुडविल अकाउंट। तो आप यहाँ लिखोगे partners capital account debit to goodwill, और राइट ऑफ किस रेशियो में करोगे, न्यू रेशियो में। रेज करोगे goodwill account debit to partners capital account, write off करोगे class partners capital account debit to goodwill account, right. तो ये हो गया रेज और राइट ऑफ की एंट्री। और ध्यान रखना जो भी यहाँ क्लास मल्टीप्लाई करोगे वो पूरे फर्म की गुडविल से करोगे, चाहे एडमिशन हो, चाहे रिटायरमेंट, चाहे चेंज इन पीएसआर।
वो भी जो एडिशनल पॉइंट में लिखा रहता है, बिकॉज जो बैलेंस शीट के अंदर होता है उसको तो हम राइट ऑफ करते हैं, सिंपल। आ जाओ क्लासेस पे। एक्स वाई जेड तीन पार्टनर से रेशियो है three ratio two ratio one, goodwill is appearing in books at साठ हजार। तो सबसे पहले क्लास इन्होंने बोला है कि एक्स वाई जेड नई रेशियो है two ratio, pass the necessary general entry through goodwill account, through goodwill account, तो रेज राइट ऑफ होगा, ये वही है रेज राइट ऑफ वाला। तो गुडविल अकाउंट डेबिट कितना है क्लास, एट्टी फोर, अच्छा साठ हजार है ना, हम्म, साठ हजार क्या है अपीयरिंग, जो बुक्स में उसे राइट ऑफ करेंगे वो अलग है साठ हजार, और जो बुक्स में है ना उसको तो राइट ऑफ करना है वो तो बिल्कुल अलग है। और ये जो एट्टी फोर थाउजेंड दे रखा है फर्म का, goodwill account debit two X two Y two Z, eighty four thousand को छः से डिवाइड दो, है ना, नई, अ, ओल्ड रेशियो में बांटना है तो एट्टी फोर थाउजेंड है, इसको छः से डिवाइड दे दो, आएगा फोर्टीन थाउजेंड, तो fourteen into three forty two, fourteen into two twenty eight, fourteen into one fourteen thousand, ठीक है, ये तो हो गया बीइंग गुडविल रेस। अब तुम राइट ऑफ करोगे तो राइट ऑफ की एंट्री क्या होगी, आ, कौन जा रहा है क्लास छोड़ के, वाई चला गया, तो X debit Z debit to goodwill, कितनी गुडविल है क्लास एटी फोर थाउजेंड। अब नई रेशियो है class one by three two by three, three से डिवाइड दे दो अट्ठाईस, अट्ठाईस दूनी छप्पन हज़ार, अट्ठाईस कम अट्ठाईस हज़ार। तो इस तरीके से क्लास आपकी एंट्री होगी, पहले होगी रेस की, दूसरी होगी रिटर्न ऑफ की, ठीक है। अच्छा, अब इसके बाद क्या हुआ क्लास, अब जो goodwill appearing the books, old books में अपीयर, उसे राइट ऑफ करेंगे, तो राइट ऑफ करने की एंट्री क्या होती है, X Y Z to goodwill, और ये ओल्ड रेशियो में होगी। बीइंग गुडविल रिटर्न ऑफ साठ हज़ार है, जो राइट ऑफ होगा थर्टी, ट्वेंटी और टेन, तीस, बीस और दस, ये हो गया class goodwill return off. I hope आप सबको अच्छे से गुडविल का सब कुछ समझ आ गया, बिकॉज बहुत इंपॉर्टेंट है गुडविल। तो मैंने गुडविल के सारे के सारे केसेस जो मैक्सिमम बन सकते थे वो मैंने तुम्हें यहाँ बता दिए, ठीक है। डिस्ट्रीब्यूबल आइटम जो चेंज इन पीएसआर में था, जो एडमिशन था, सेम वही रिटायरमेंट में है, सेम वही डेथ में। बिल्कुल मत भूलना क्लास, बैलेंस शीट के अंदर सात ऐसे आइटम होते हैं, G R, P and L, W C R और आई एफ आर, जो डिस्ट्रीब्यूट हो जाते हैं किस साइड, क्रेडिट साइड और ओल्ड रेशियो में। अब मत पूछना सर कौन से पार्टनर्स में, अरे मेरे बच्चे ओल्ड रेशियो कौन से पार्टनर की होती है, ओल्ड रेशियो पुराने पार्टनर्स की होती है, तो पुराने पार्टनर्स में ही तो बटेगा। तो एंट्री क्या होगी, जी आर डेबिट, बोलो मेरे साथ साथ फटाफट रिवीजन करो, general reserve account debit, P and L account debit, W C R account debit, I F R account debit, to partners capital account old ratio में। और डब्ल्यू सी आर आई एफ आर के अलग अलग केसेस होते हैं जो मैंने तुम्हें अच्छे से <clears throat> समझा दिया है, ठीक है। अब बात करते हैं क्लास यहाँ पे, अगर यहाँ पे दे रखा है class goodwill, P and L, ये डेबिट बैलेंस है, ये लॉस है, बार बार बोलता हूँ, क्रेडिट बैलेंस है, प्रॉफिट है, एडवर्टाइजमेंट सस्पेंस। अब ये चीजें, इसको डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर ही बोलते हैं। तीनों चीजें पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में डेबिट साइड डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है, वो भी किस रेशियो में, ओल्ड रेशियो। तो आप इसकी एंट्री क्या करोगे, partners capital account debit to goodwill, to P and L, to advertisement suspense, in which ratio class, old ratio. ये समझ आई क्लास, बांटने वाले सारे के सारे आइटम की एंट्री क्या होगी, सब कुछ समझ आ गया, ओके डन।
अब आते हैं क्लास रीवैल्यूएशन अकाउंट। बिल्कुल सेम जो चेंज इन पीएसआर में पढ़ा, जो एडमिशन में पढ़ा, जो रिटायरमेंट में पढ़ा, जो आप डेथ में पढ़ते हो क्लास, ये सारा का सारा वही है। हर एक चीज इसके अंदर सेम है। फायदा जब भी होगा क्रेडिट, घाटा जब भी होगा डेबिट। अनरिकॉर्डेड एसेट फायदा है क्रेडिट, अनरिकॉर्डेड लायबिलिटी घाटा है डेबिट। असेट बढ़ेगा फायदा, लायबिलिटी घटेगी फायदा, असेट घटेगा घाटा, लायबिलिटी बढ़ेगी घाटा। अनरिकॉर्डेड लायबिलिटी नुकसान है, provision for bad and doubtful debt नुकसान है, क्रेडिटर्स कम हो गया फायदा है, समझ रहे हो। जो भी बैलेंसिंग फिगर बचेगा, अगर ये साइड बड़ी है तो ये रिवैल्यूएशन गेन, और अगर ये साइड बड़ी है इधर बैलेंस बचता है तो रिवैल्यूएशन लॉस। ये भी ओल्ड रेशियो में बटेगा, ना ही एडमिशन में, रिटायरमेंट में, डेथ, हर एक चैप्टर में रिवैल्यूएशन का जो भी गेन और लॉस होता है वो हमेशा और हमेशा वो ओल्ड रेशियो में आप डिस्ट्रीब्यूट करोगे ओल्ड पार्टनर्स के अंदर। आई क्लास बात समझ? तो ये है आपका रीवैल्यूएशन अकाउंट का फॉर्मेट, जैसा रीवैल्यूएशन अकाउंट आप बनाते हो एग्जैक्टली वैसा ही। अब बात करते हैं क्लास पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट की। तो एक बार फॉर्मेट बना के देखते हैं। बेटा तुम अपने पहले मुझे कमेंट सेक्शन में ना एक तीन बातें लिख के दिखाओ, कमेंट में नहीं तो अपनी कॉपी में लिखो, अपने हैंड्स पे लिखो, पेन से कहीं भी लिखो। तुम्हें कैपिटल अकाउंट तभी बनेगा जब तुमको तीन चीजें आएंगी। कैपिटल अकाउंट तुम तभी बना सकते हो जब तुमको तीन चीजें आती हों। बोलो कितनी चीजें? पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट तुम तभी बना सकते हो जब तुम्हें तीन चीजें आती हों अच्छे से, मतलब तीन चीजों का ट्रीटमेंट अगर तुमको आता है तो तुम पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट आसानी से बना लोगे। लेकिन अगर तुम्हें तीन चीज़ों का ट्रीटमेंट नहीं आता तुम पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट नहीं बना सकोगे। सर कौन सी कौन सी तीन चीज़ें हैं जिनसे क्लास हम पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट बना पाएंगे? तो सबसे पहला आइटम है रीवैल्यूएशन का गेन और लॉस। बी छोड़ के जा रहा मैं, अज्यूम कर रहा हूँ क्लास यहाँ पे कोई क्वेश्चन नहीं बना रहा, मैं फॉर्मेट दिखा रहा हूँ कैसे बनता है पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट का, बिकॉज मोस्टली बच्चे रिटायरमेंट ऑप्ट कर रहे हैं तो रिटायरमेंट में कैसे बनाओगे, ठीक है। सबसे पहले रीवैल्यूएशन अकाउंट बनाओगे, उधर गेन आएगा तो रीवैल्यूएशन गेन को यहाँ ट्रांसफर करोगे। ओल्ड रेशियो तीनों की ही होगी, एडमिशन में पुराने पार्टनर दो थे, तो पहली चीज़ क्या होगी क्लास, रीवैल्यूएशन का गेन और लॉस। सबसे पहली चीज़, हाँ सर रीवैल्यूएशन का गेन और लॉस हमें आता है। दूसरी चीज़ डिस्ट्रीब्यूटेबल आइटम, तो डिस्ट्रीब्यूटेबल आइटम कौन कौन सा है, G R, P and L, W C R, I F R, इनको ओल्ड रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। इधर साइड जो डिस्ट्रीब्यूटेबल आइटम है वो है गुडविल, वो है पी एंड एल, वो है एडवर्टाइजमेंट सस्पेंस, ये हम लोग ओल्ड रेशियो में। दूसरी चीज समझ आ गई। तो पहली चीज आपको क्या पता होनी चाहिए क्लास, रीवैल्यूएशन गेन लॉस निकालना आना चाहिए, मतलब रीवैल्यूएशन अकाउंट तुमको आना चाहिए। दूसरी चीज है क्लास आपका डिस्ट्रीब्यूबल आइटम, तुमको ये भी आना चाहिए कि कैसे कैसे क्या क्या आइटम बढ़ता है। दो चीज समझ आ गई। तीसरी चीज है गुडविल की ट्रीटमेंट, रिमेनिंग टू रिटायरिंग। तो ए और सी में क्या लिखोगे, टू बीस कैपिटल अकाउंट, ए और सी में टू बी, बी में आएगा बाई ए बाई सी। ध्यान रखना रिटायरमेंट में डेथ में कॉमन है। ए और सी में टू बी, बी में by A by C, B में लिखोगे बाई ए बाई सी। किसका है क्लास ये, गुडविल का है। बात समझ आई क्लास? एक सेकंड एक सेकंड, बी में आएगा बाई ए, तो बी को मिल गया और ए और सी से चला गया। ए और सी में क्लास क्या लिखोगे? टू बी, और बी में क्या लिखोगे क्लास? बाई ए और बाई सी। बात समझ आ गई? ये पूरा का पूरा तीन चीजें अगर तुम्हें आती हैं तो तुम्हारा क्वेश्चन खत्म। इसके अलावा ओपनिंग बैलेंस तुम सबको पता है क्लास, यहाँ लिखोगे। जो पार्टनर छोड़ के जा रहा है सबसे पहले आप उसकी टोटलिंग करोगे। जो पार्टनर छोड़ के जा रहा है, कौन छोड़ के जा रहा है क्लास? बी। सबसे पहले आप बी की टोटलिंग करो, सारी चीजें घटाओ। बी की टोटलिंग में जो भी बैलेंस आएगा यहाँ वो क्लास किस नाम से लिख दोगे? To B's loan account. B partner छोड़ के जा रहा है, उसका जो भी यहाँ बैलेंस आएगा वो तुम बी के लोन अकाउंट में ट्रांसफर कर दोगे। जो भी बैलेंस बचेगा क्लास वो तुम सारा का सारा बी के लोन अकाउंट में डाल दोगे, खत्म बात। और बाकी जो दो पार्टनर्स हैं उनका बैलेंस लिख दोगे to balance CD balancing figure. बाकी पार्टनर्स का लिख दोगे आप to balance CD balancing figure. ये है पार्टनर्स का कैपिटल अकाउंट। लोन भी बैलेंस शीट में चला जाएगा। इस लोन पे कितना इंटरेस्ट होता है? क्वेश्चन साइलेंट है तो सिक्स परसेंट पर एनम, और सीडी तो बैलेंस शीट में जाता ही जाता है। फर्क क्या पड़ा, पहले बी की कैपिटल थी, अब बी का लोन आ गया। मतलब बी पहले कैपिटल मालिक का होता है, लोन बाहर वालों का होता है, तो अब बी बाहर वाला बन गया, बिजनेस से बाहर चला गया। तो ये है आप लोगों का क्लास पूरा का पूरा पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट। अब इस बेसिस पे एक फुल फ्लेज क्वेश्चन देखते हैं, फिर एडजस्टमेंट ऑफ कैपिटल करेंगे और इस चैप्टर को खत्म करेंगे। सबसे पहले इसमें लिखा हुआ है एबीसी तीन पार्टनर्स, इनकी बैलेंस शीट आपको दे रखी है। इनकी बैलेंस शीट में जनरल रिजर्व है, वर्कमैन कॉम्पनसेशन रिजर्व है, इधर कुछ बांटने वाला आइटम है नहीं। G R, P and L, W C R, I F R, goodwill, P and L, advertisement, suspense. मेरी आंखें ये ढूंढती हैं सबसे पहले। ओके, इनकी रेशियो कितनी है क्लास? इनकी रेशियो नहीं पता, आगे दियो में भी। ए और सी, अच्छा इनकी रेशियो है ही नहीं क्लास, पूरे क्वेश्चन में इनकी रेशियो ही कहीं नहीं है। ठीक है, तो एक काम करते हैं, आ, इनकी रेशियो मान लेते हैं वन। देखो ओल्ड रेशियो अगर गिवन नहीं है तो आप उसे इक्वल मान लोगे, और ए और सी डिसाइड टू इनकी जो न्यू रेशियो है, कौन चला गया बी, तो ए और सी का टू रेशियो। बेटा जब भी तुम्हें नई रेशियो, ओल्ड रेशियो जब भी तुम्हें गिवन ना हो तो ओल्ड रेशियो को इक्वल मानना है, नई रेशियो को बिल्कुल इक्वल मत मानना। तो इस क्वेश्चन को एग्जामिनेशन में मैं सॉल्व कैसे करूंगा ध्यान से देखना। ए बी सी के पहले मैं रेशियो राइट डाउन करूंगा, फिर इनकी ये ओल्ड रेशियो है, फिर मैं इनकी न्यू रेशियो लिखूंगा क्योंकि बी छोड़ के जा रहा है। ए और सी की कितनी है, टू रेशियो वन, ए और सी की two ratio one, two by three और वन बाई थ्री। अब आप गेनिंग रेशियो इसकी निकालोगे, gaining ratio by using formula ए और सी का न्यू माइनस ओल्ड, तो न्यू है two by three, one by three, old जो है क्लास वो भी one by three, one by three, ये आ गया वन बाई थ्री, आ गया zero. Gain by A only, gain by A only, A को ही गेन हो रहा है क्लास, सी को कोई गेन नहीं हो रहा। मतलब ए का पहले वन बाई थ्री था, अब टू बाई थ्री, तो ए को वन बाई थ्री गेन हुआ, सी को कोई भी गेन यहाँ पे नहीं हो रहा है, ठीक है। बी छोड़ के जा रहा है, सी को कोई फायदा नहीं हो रहा। अच्छा, अब इसमें गुडविल भी कहीं ना कहीं दे रखी है, goodwill of firm is thirty thousand, तुम्हें पूरे फर्म की गुडविल थर्टी थाउजेंड दे रखी है, पूरे फर्म की जो गुडविल दे रखी है वो तुमको थर्टी थाउजेंड दे रखी है। बात समझ आई? पूरे फर्म की जो गुडविल है वो कितनी दे रखी है आपको? थर्टी थाउजेंड दे रखी है पूरे फर्म की गुडविल। तुम किसका हिस्सा निकालोगे सबसे पहले? <clears throat> तुम सबसे पहले हिस्सा निकालोगे बी का, बी छोड़ के जा रहा है ना, तो बी का हिस्सा निकालोगे। पूरे फर्म की थर्टी थाउजेंड है, बी का हिस्सा है क्लास वन बाई थ्री, तो बी का आ गया टेन थाउजेंड। एंट्री होती है रिमेनिंग टू रिटायरिंग, तो रिमेनिंग कौन है? ए और सी दोनों है, बट सी क्योंकि गेन ही नहीं कर रहा तो सी का लिखने का फायदा ही नहीं। तो और रिटायरिंग कौन है क्लास? छोड़ के जा रहा है बी, तो बी को मिलेगा दस हज़ार, अकेला ए गेन कर रहा है तो भरेगा भी अकेला है। ये गुडविल का ट्रीटमेंट है, तुम चाहो तो इसको ना लिखो तो भी चलेगा, या बेहतर है कि इसको लिख के क्लास वर्किंग नोट बना लो। अब इसकी हम पोस्टिंग कर देंगे, एंट्री तो लिखना ही मत, एंट्री की जरूरत ही नहीं, एंट्री छोड़ दो। अब इसकी पोस्टिंग करेंगे, लेकिन हमें उससे पहले फॉर्मेट बना लेना है, रीवैल्यूएशन अकाउंट और पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट। तो बना लेते हैं क्लास फॉर्मेट, रीवैल्यूएशन अकाउंट और पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट। रीवैल्यूएशन ज़्यादा बड़ा नहीं बनेगा, ज़्यादा चीज़ें हैं भी नहीं इसके अंदर। रीवैल्यूएशन बनता ही चार पांच लाइन का है। पर्टिकुलर्स, क्योंकि एग्जामिनेशन में चार पांच पॉइंट ही होते हैं, उससे ज़्यादा होते भी नहीं। पर्टिकुलर्स, अमाउंट, और यहाँ लिखो रीवैल्यूएशन अकाउंट, ठीक है बेटा। देखना मेरी बात समझ रहे हैं यहाँ पे रीवैल्यूएशन अकाउंट हो गया। अब हम बनाएंगे पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट, उसको भी बना लेते हैं partners capital account. Revaluation account हो गया, then partners capital account 90, partners capital account. तीन पार्टनर्स हैं तो तीनों का क्लास आपको नाम लिखना पड़ेगा। तीन पार्टनर्स हैं, एक दो तीन। पर्टिकुलर्स एक दो तीन। ओके, कौन कौन पार्टनर्स हैं बनाओ फॉर्मेट मेरे साथ साथ, खत्म करो क्लास, बाद में समय नहीं मिलेगा, अभी खत्म करना है अभी। ए बी सी बी छोड़ के जा रहा है, ए बी सी बी छोड़ के जा रहा है, पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट।
पर्टिकुलर्स, ठीक है। चलो नाउ अब देखते हैं क्लास, सबसे पहला पॉइंट इसके अंदर गुडविल है तीस हजार का, तो गुडविल की एंट्री तो हमने करी दी, क्या करी है क्लास, ए टू बी दस हजार दस हजार, तो ए में लिखो टू बीस कैपिटल अकाउंट, ए में लिखो टू बीस कैपिटल अकाउंट टेन थाउजेंड, और बी को मिलेगा तो by A capital account, A में टू बी, बी में बाई ए, हो गया क्लास। टेन थाउजेंड गुडविल की लेजर पोस्टिंग कर लिया आपने, ब्रैकेट में दिखा दो क्योंकि आपने नोट बनाया है तो वर्किंग नोट वन दिखा दो आप। चलो now move to second point, bad debt है चार हजार का और टेन परसेंट प्रोविजन बनेगा रिमेनिंग डेटर्स पे, ठीक है। तो चार हजार का बैड डेट तो सबसे पहले यहाँ लिख लो, टू बैड डेट रिवैल्यूएशन में चार हजार रुपये का नुकसान हो गया, और जो बाकी है वो टेन परसेंट का प्रोविजन बनेगा। तो आप देखो यहाँ पे डेटर्स आपके पास कितने के हैं, पैंतालीस हजार के, चार हजार का बैड डेट हो गया, तो अभी कितना बचा क्लास, इकतालीस हजार, फोर्टी वन थाउजेंड बचा है। अब इस फोर्टी वन थाउजेंड का आपने दस परसेंट प्रोविजन बनाया ना, चार हजार एक सौ, तो टोटल जो नुकसान हो गया वो हुआ है क्लास आठ हज़ार एक सौ का। नई बैलेंस शीट में इससे माइनस करके जो फिगर आएगा वो आप नई बैलेंस शीट में लिख दोगे। नई बैलेंस शीट अगर बनाने को आता है तो नई बैलेंस शीट में बैलेंस दिखेगा thirty six thousand nine hundred. But अभी नुकसान कितने का हुआ, चार बैड और चार आठ सौ, चार हज़ार एक सौ, तो आठ हज़ार एक सौ रुपये का टोटल नुकसान हुआ है। पहले से आपने प्रोविजन बनाया था पाँच हज़ार का, तो थर्टी वन हंड्रेड का एक्चुअली में लॉस हुआ है जो रीवैल्यूएशन में जाएगा। थर्टी वन हंड्रेड कितना class, thirty one hundred to provision for doubtful debts, कितना क्लास, थर्टी वन हंड्रेड का नुकसान हो गया। नेक्स्ट अगला पॉइंट ये हो गया, land building increase to one thirty two, एक लाख बत्तीस हजार तक बढ़ गया, तो एक लाख बत्तीस हजार तक बढ़ गया। पहले कितना था क्लास आप मुझे बताओ, पहले लैंड एंड बिल्डिंग पहले कितना था, एक लाख बीस हजार, बढ़ गया क्लास एक बत्तीस तक, यानी कि बारह हजार रुपये से बढ़ गया है, तो फायदा हो गया बारह हजार। लिखो by side by land and building, by land and building कितना क्लास लिखना, बारह हजार से लैंड एंड बिल्डिंग इंक्रीज हो गया है ट्वेल्व थाउजेंड से। फर्नीचर सोल्ड फॉर बीस हज़ार, अब payment receive by cheque, furniture आपने बीस हज़ार का बेच दिया, फर्नीचर था कितने का आपके पास, अट्ठाईस हज़ार का, लो आठ घाटा कर, करवा बैठे आपने, टू फर्नीचर, और तो कुछ इन्फॉर्मेशन गिवन नहीं है, बीस का था अट्ठाईस का बेच, अट्ठाईस का था बीस का बेचा है, तो आठ हज़ार का सीधा सीधा नुकसान दिख रहा है इसके अंदर, फर्नीचर के अंदर। और नेक्स्ट है क्लास यहाँ पे, और चेक से पैसा ले लिया, यानी बैंक बैलेंस बढ़ जाएगा बैलेंस शीट में। वर्कर्स की जो लाइबिलिटी है वो पंद्रह सौ है, यार ये लाइबिलिटी में चला जाएगा बैलेंस शीट में। वर्कर्स की लाइबिलिटी पंद्रह सौ है, पहले कितना था वर्कमैन कॉम्प, छः हज़ार था, पंद्रह सौ की लाइबिलिटी बन गई।
छः हज़ार था, पंद्रह सौ की लाइबिलिटी बन गई, तो बाकी पार्टनर्स में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा by workman compensation reserve forty five hundred. और इस क्वेश्चन में रेशियो कितनी है? इस क्वेश्चन में रेशियो है one ratio one ratio one, तो फोर्टी फाइव हंड्रेड आएगा, पंद्रह सौ, पंद्रह सौ और पंद्रह सौ, पंद्रह आती है पैंतालीस सौ, फोर्टी फाइव हंड्रेड का अमाउंट यहाँ पे आ जाएगा। बात समझ आ गई क्लास? यहाँ पे आपने डब्ल्यू सी आर को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया, आपने गुडविल की एंट्री पास कर दी, एडिशनल पॉइंट सारा डन हो गया। एक पॉइंट और है कि बीस हज़ार रुपये नगद दे देंगे, बाकी सारा लोन में डाल देंगे। बी को बीस हज़ार रुपये नगद दे दो, एक काम करो टू कैश दे दो बी को बीस हज़ार रुपये, और अब जो भी बैलेंस बचेगा वो टू बीज लोन अकाउंट में डाल देना। मतलब जो छोड़ के जा रहा है उसको बोल रहा है भाई तू बीस हज़ार रुपये नगद ले ले, बाकी सारा तेरा लोन में चला जाएगा, सिंपल। ये हमने क्लास सारे पॉइंट कर लिए। अब हम रीवैल्यूएशन अकाउंट का गेन लॉस देखेंगे, और तो कुछ आएगा नहीं इसके अंदर। ये साइड बड़ी है क्लास, आठ चार बारह हज़ार, बारह हज़ार, बारह हज़ार नौ सौ आएगा क्या? बारह हज़ार में से थर्टी वन हंड्रेड घटाओ, एट थाउजेंड घटाओ, ये आएगा नाइन हंड्रेड, ये आएगा to revaluation gain transfer to capital account of, to revaluation gain transfer to capital account of A B C, equal ratio है क्लास, तो ये इजीली बढ़ जाएगा तीन सौ। रेशियो अच्छा रहेगा ना पेपर में, तुम्हारा टाइम फिर बच जाएगा, टाइम नहीं लगेगा। बट रेशियो अच्छा नहीं है अगर तो तुमको बहुत समय लग जाएगा, बिकॉज बहुत सारी कैलकुलेशन जो है उसी बेसिस पे होती है पार्टनरशिप में specially. Opening balance by balance BD, और तुम्हारा फास्ट तभी होगा जब तुम प्रैक्टिस करोगे, जब तुम क्लास सवाल को बनाओगे, मॉक टेस्ट वगैरह दोगे, सैम्पल वगैरह बनाओगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बनाओगे, जितने ज़्यादा क्वेश्चन बनाओगे ना उतना ही ज़्यादा क्लास तुम्हारा प्रैक्टिस होगा। बस और तो कुछ है ही नहीं इसके अंदर। जनरल रिजर्व दे रखा है तीस हज़ार का, उसको डिस्ट्रीब्यूट कर दो, because W, W C R तो हो चुका है। बाई जनरल रिजर्व तीस हज़ार है तो ten thousand, ten thousand, ten thousand, ये हो गया क्लास आपका जनरल रिजर्व टेन थाउजेंड, टेन थाउजेंड, टेन थाउजेंड। आइए क्लास बात समझ, सारी चीज़ें हमने लिख लिया है। ओपनिंग बैलेंस लिखो sixty forty thirty two, sixty forty thirty two, sixty forty thirty two. छोड़ के क्लास बी जा रहा है पहले, तो पहले बी की टोटलिंग करते हैं। चालीस हज़ार, तीन सौ, पंद्रह सौ, दस हज़ार, दस हज़ार, sixty one thousand eight hundred. फिर से जोड़ लेते हैं class, sixty one thousand eight hundred correct है, sixty one thousand eight hundred, sixty one thousand eight hundred minus करो twenty thousand, forty one thousand eight hundred का लोन आ गया, मतलब बीस हज़ार उसे तुरंत दे दिया आपने, forty one thousand eight hundred का लोन आ गया। अ, अगर मैं तुम्हें बताऊं क्लास यहाँ पे 71,800 दिखा रहा है क्लास, 71,800 माइनस करोगे 10,000, इट्स 61,800, ये आएगा टू बैलेंस सीडी। अगर क्वेश्चन कहता है कि बताओ कैश में कितना बैलेंस बचा है, कैश में कितना बैलेंस बचेगा कैश या बैंक में, तो भी तुम पता लगा सकते हो। शुरू में था 20,000 बैंक में, शुरू में था 20,000, ठीक है। फर्नीचर बेचा था 20,000 का, 40,000 हो गया, उसको दे दिया तुमने 20,000, तो तुम्हारे पास अभी भी 20,000 ही बचा है। ये कैश एट बैंक लिखो, कैश नहीं लिखो तो भी चलेगा, बैंक लिख दो, और कैश बैंक दोनों लिखोगे तो भी चलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। 61,800, इसकी टोटलिंग लो 32 plus 10,000, 42,000 plus 300 plus 1500, it's 43,800, 43,800, 43,800। बात समझ आ गई क्लास? ये है आपका पूरा का पूरा। पहले पार्टनर्स का जो लोन अकाउंट है उसको समझते हैं कि पार्टनर्स का जो लोन अकाउंट है वो किस तरीके से बनता है, क्योंकि ये बहुत ट्रेंडिंग टॉपिक है। इस साल सीबीएसई पार्टनर का लोन अकाउंट पूछ सकती है। ये जो सैंपल पेपर आया है ना, उसमें जो लोन अकाउंट आया है डेथ का या रिटायरमेंट का जो भी है, उसमें क्लास लोन अकाउंट की चांस बढ़ गए हैं, तो आप बहुत ध्यान से चलना। ऐसे रिटायरमेंट और डेथ में लोन अकाउंट जो है वो ऑलमोस्ट सेम है। डेथ का मैंने आपको ऑलरेडी सीबीएसई सैंपल पेपर का जो है बना के दिखा दिया था। आप CBSE sample paper Sunil Panda search करोगे क्लास, आपको उसको पार्ट थ्री के अंदर आई थिंक मिल जाएगा, ठीक है। तो पार्टनर का जो लोन अकाउंट है वो किस तरीके से बनाते हैं उसको समझते हैं क्वेश्चन के थ्रू। लेजर अकाउंट ही होता है। अब पार्टनर जो छोड़ के जा रहा है उसका जो भी बैलेंस बचा है हमने उसके लोन में डाल दिया। अब इस लोन को सेटल किस तरीके से करेंगे ध्यान समझना। X Y Z are partners in a firm sharing profit loss equally, X Y Z की प्रॉफिट लॉस इक्वली है। Y retire from the firm, Y छोड़ के जा रहा है। After adjustment of his capital capital account show a credit balance of 75,000 on first of April 2019। 75,000 का बैलेंस बचता है, 15,000 तुरंत दे देंगे उसको, तो बाकी कितना बचेगा 60,000। अब इस 60,000 को जो पेड करेंगे वो करेंगे थ्री इक्वल एनुअल इंस्टॉलमेंट। 60,000 को तीन बराबर बराबर की किस्तों में, यानी कि 20 20 20। पहले हम देंगे क्लास 20,000, फिर देंगे 20,000, फिर देंगे 20,000, और along with interest at the rate 5%। Interest जो है वो है क्लास आपका 5%। Prepare Y's cap Y's loan account until he paid the entire amount due to him due to him. और बुक्स थर्टी फर्स्ट मार्च को क्लोज होता है। मेरी बात समझना, 75,000 का बैलेंस आ रहा था, 15,000 आपने तुरंत दे दिया, अभी भी 60,000 का बैलेंस जो है वो बाकी है देना है। तो हमने पहले 20 दे दिया, फिर 20 दे दिया, फिर 20 दे दिया, एक साल बाद 20 दिया, फिर एक साल बाद 20, फिर एक साल बाद 20, बिकॉज ये थ्री एनुअल इंस्टॉलमेंट है। तो अब आपने पहले साल जो ब्याज देना है वो 60,000 पे ब्याज देना है, इंटरेस्ट जो देना है ना पहले साल वो 60,000 पे देना है। फिर एक साल बाद आपने 20 लौटा दिया तो नेक्स्ट ईयर जो इंटरेस्ट देना है वो सिर्फ 40,000 पे देना है। फिर अगले साल 20 लौटा दिए तो अब लास्ट इंस्टॉलमेंट जो है वो आपको 20,000 पे देना है। जो लास्ट इंस्टॉलमेंट है वो कब देना है क्लास 20,000 पे, ठीक है। तो इस तरीके से क्लास 20 20 20 इंस्टॉलमेंट में हम लोग क्या करेंगे, पे करेंगे। इसके लिए एक लोन अकाउंट बनाते हैं। 1 अप्रैल 2019 को 15,000 रुपये नकद दे दिए, तो 1 अप्रैल 19 की बात है, तो लोन अकाउंट बनाते हैं, वाइज लोन अकाउंट।
Y's loan account, particulars amount, particulars amount 8890, particulars amount, particulars amount, particulars amount, credit, ये क्लास हो गया particulars, debit particulars partners capital account, sorry loan account. तो वाई था ना, तो हम वाई का लोन अकाउंट लिख देते हैं सीधे, पार्टनर्स ना लिख के वाइज लोन अकाउंट, ठीक है। एक अप्रैल का बैलेंस था, एक अप्रैल का बैलेंस था, एक अप्रैल 2019 है ना, लोन बैलेंस है क्लास 75,000, एक अप्रैल 2019 बाई बैलेंस बीडी 75,000। आपने पेमेंट कर दिया इसी डेट को टू बैंक 15,000, तो अभी 60,000 बचा है। तो 31 मार्च 20 को जो आप इंटरेस्ट पे करोगे वो 60,000 पे पे करोगे। इंटरेस्ट का जो रेट है वो है 5%। 60,000 का 10% होता है 6,000, तो 5% होगा 3,000। 3,000 का क्लास आप इंटरेस्ट पे करोगे। फिर आप पेमेंट करोगे 31 मार्च 19 को टू बैंक। हर इंस्टॉलमेंट 20,000 की थी, तो पहली इंस्टॉलमेंट क्या पेमेंट करोगे प्लस ये जो इंटरेस्ट आया आप उसकी पेमेंट करोगे, 23,000 की आप पेमेंट करोगे। अब आप टोटलिंग कर लो, ये आ गया 78,000, 78,000 माइनस करके जो बचेगा 38 माइनस हो जाएगा, 40,000 बचेगा to balance CD, 31 March 19 को बनेगा टू बैलेंस सीडी। फिर ये सीडी 1 अप्रैल 20 को, हाँ 1 अप्रैल 19 को, 31 मार्च 20 है ना, तो 31 मार्च 19 कैसे लिख दिए, दोनों 20 आएगा ये तो, 31 मार्च 20, 31 मार्च 20, 1 4 19 का तो ओपनिंग बैलेंस था, तो ये 1 4 21 आएगा, फिर 1 4 21 by balance BD, second year आ गया। जो फर्स्ट ईयर का क्लोजिंग है वो सेकेंड ईयर का ओपनिंग आ गया। कितना बैलेंस बनता है क्लास, 40,000 का ये बैलेंस बनेगा, ठीक है। अब इसके बाद अब ध्यान समझना, अब जो इंटरेस्ट लगेगा ना वो 40,000 पे लगेगा, 31 मार्च 21 बाई इंटरेस्ट। अब जो इंटरेस्ट लगेगा वो लगेगा 40,000 पे 5%, जो कि बनेगा 2,000, ये आ गया 42,000। अब टू बैंक करके यानी कि इकतीस मार्च इक्कीस हो गया ना, इकतीस मार्च इक्कीस टू बैंक। अब हम लोग दूसरे इंस्टॉलमेंट पे करेंगे जो कि हर इंस्टॉलमेंट बीस हज़ार का है, प्लस इस साल जो इंटरेस्ट ड्यू हुआ है दो हज़ार, तो ये हो गया क्लास आपका बाईस हज़ार। और इकतीस मार्च इक्कीस को ही ये आ जाएगा to balance CD, to balance CD. ये कितना क्लास है, forty two, twenty two, twenty thousand का बैलेंस आएगा। ये क्लास आएगा फोर्टी टू थाउजेंड। फिर एक चार, एक चार इक्कीस को, एक चार बाईस, इकतीस मार्च, ये इकतीस मार्च इक्कीस नहीं बाईस हो गया यार। ये ओपनिंग बैलेंस है, साल के एंड में इंटरेस्ट लगता है, साल के एंड में इकतीस मार्च बाईस टू बैलेंस सीडी, और आपने पेमेंट भी इकतीस मार्च बाईस को ही करी है, है ना, इकतीस मार्च बाईस। एक बार डेट फिर से देखो, एक चार, एक अप्रैल उन्नीस को आपका ओपनिंग बैलेंस था सेवेंटी फाइव थाउजेंड का, एक अप्रैल उन्नीस को आपने पे कर दिया, थर्टी फर्स्ट मार्च ट्वेंटी साल के बाद आपने इंटरेस्ट ड्यू किया, थर्टी फर्स्ट मार्च ट्वेंटी को आपने पेमेंट कर दिया, फिर आया एक अप्रैल इक्कीस, ठीक है, तो एक अप्रैल इक्कीस, ये थर्टी फर्स्ट मार्च ट्वेंटी है ना, तो एक अप्रैल इक्कीस नहीं आएगा यहाँ पे, एक अप्रैल बीस आएगा, और एक अप्रैल बीस के बाद फिर इकतीस मार्च इक्कीस आएगा, और यहाँ जो पेमेंट होगी फिर वो इकतीस मार्च इक्कीस की होगी, इकतीस मार्च इक्कीस, इकतीस मार्च इक्कीस, इकतीस मार्च इक्कीस। अब यहाँ पे क्लास आएगा एक अप्रैल इक्कीस, देखो हो गया ना बीस, उन्नीस बीस, बीस इक्कीस, इक्कीस बाईस, by balance BD, by balance BD twenty thousand. अब आप फिर यहाँ पे क्लास इंटरेस्ट ड्यू करोगे इकतीस मार्च बाईस, अब ड्यू होगा क्लास इंटरेस्ट। अब बीस हज़ार का पाँच परसेंट आएगा हज़ार, ये आएगा टोटल ट्वेंटी वन थाउजेंड। अब जो पेमेंट करेंगे इकतीस मार्च बाईस को टू बैंक की बीस हज़ार की, तो आपकी तीसरी इंस्टॉलमेंट है। देखो पहला बीस, फिर बीस, फिर बीस, पहले इंटरेस्ट तीन दिया, फिर दो दिया, अब एक इंटरेस्ट ड्यू कर, जितना ड्यू हुआ उतना ही पे करोगे ट्वेंटी वन थाउजेंड। देखो ये मैच हो गया, कुछ भी सीडी नहीं बचा, इसका मतलब फाइनली हमने क्या कर दिया, सेटल कर दिया। तो इसमें हमने एडमिशन की तरह रिटायरमेंट में भी एडजस्टमेंट ऑफ कैपिटल के दो केसेस हैं। एडमिशन में क्या था class, case one, case two, new partner capital is given, new partner capital, new partners capital is not given. तो केस टू में आपने नए पार्टनर की कैपिटल को निकालना था, बेसिकली कि नए पार्टनर की कैपिटल क्या होगी। अब रिटायरमेंट ऑफ ए पार्टनर में एडजस्टमेंट में जो केस वन है वो क्या है, हियर न्यू फर्म, वहाँ पार्टनर था यहाँ फर्म। थोड़ा कंपैरिजन समझना, इस वीडियो को बनाने का पर्पज यही है कि आप थोड़ा सा कंपैरिजन भी समझ जाओ कि एडमिशन से और रिटायरमेंट में क्या डिफरेंस है एडजस्टमेंट ऑफ कैपिटल में। Here new firm capital is given, यहाँ पे तुम्हें साफ साफ दिया होगा कि नए फर्म कैपिटल गिवन है चार लाख, पाँच लाख, छः लाख, आठ लाख, दस लाख, तुमको साफ साफ गिवन है कि नए फर्म की क्या कैपिटल होगी। Here new firm capital is given. अगर तुम्हें नए फर्म कैपिटल गिवन है फिर तुम क्या करोगे? स्टेप वन, क्वेश्चन कहता भी है कि partner decide to adjust their capital, तो समझ जाना ये केस नंबर, मतलब ये एडजस्टमेंट ऑफ कैपिटल का ही क्वेश्चन है, नॉर्मल क्वेश्चन नहीं है। नॉर्मल क्वेश्चन में कहीं नहीं लिखा रहता partners adjust their capital in new ratio, bringing off और विड्रॉइंग कैश, करंट अकाउंट में बैलेंसिंग फिगर आएगा, एक्सेस और shortfall to be adjusted through current account, ऐसा कुछ भी लिखा नहीं रहता। तो ये बिल्कुल class adjustment of capital question होगा, इनसे लिखा रहेगा। तो अगर आपको नए फर्म कैपिटल गिवन है, न्यू फर्म कैपिटल 6 लाख, 5 लाख, 20 लाख, 27 लाख, तो क्लास समझ जाना वो केस वन है। तो स्टेप वन क्या करोगे, distribute it in new ratio. तुम्हें नए फर्म की कैपिटल को नई रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट कर देना है। समझ गए बात को? नए फर्म की जो कैपिटल है उसको तुम्हें नई रेशियो में बांटना है। Distribute new firm capital in new ratio, नए फर्म की कैपिटल को नई रेशियो में बांट देना है। जब आप नए फर्म कैपिटल को नई रेशियो में बांटोगे वही आएगा टू बैलेंस सीडी। अरे सर सीडी तो हम लोग बैलेंसिंग करके निकालते थे, अभी तक हम सीडी कैसे निकालते थे? क्रेडिट साइड को जोड़ा, डेबिट साइड घटाया, जो बैलेंस बचा वो सीडी। लेकिन अब तुम डायरेक्टली नए फर्म कैपिटल को नई रेशियो में बांट दोगे, पहले ही सीडी आपके पास आ जाएगा। स्टेप टू, अब आपने सीडी डायरेक्टली निकाल दिया है तो अब आप बैलेंस करोगे, तो लिखोगे balancing figure, balancing figure will be adjusted through cash और करंट अकाउंट। जो बैलेंसिंग फिगर है कैश और current account as the case may be. तो जो भी बैलेंसिंग फिगर है वो किसमें आएगा, कैश और करंट अकाउंट में as the case may be, यानी कि बैलेंसिंग फिगर कैश में भी आ सकता है और करंट। बिल्कुल दो स्टेप खत्म। नए फर्म की कैपिटल गिवन है, नई रेशियो में बांट दो, वही to balance CD, balancing figure debit बचता है तो टू कैश, क्रेडिट बचेगा तो बाई कैश, या फिर टू करंट या बाई करंट, बैलेंसिंग फिगर जो भी है, राइट। ये class case number one adjustment of capital का, बाकी कुछ भी नहीं है, सारा कुछ नॉर्मल है। अब इसके केस नंबर टू में क्या होता है, here new firm capital is not given. बच्चों ध्यान समझना, इज नॉट गिवन, तुम्हें यहां पर नए फर्म की कैपिटल दी हुई नहीं है, तो तुम्हारा एक स्टेप एक्स्ट्रा बढ़ जाएगा। मतलब केस टू में भी हम वही करेंगे जो केस नंबर वन में किया, नए फर्म कैपिटल को नए रेशियो में बांटो, वही to balance CD, balancing figure to cash और बाई कैश। बट प्रॉब्लम क्या है कि सेकंड केस में आपको नए फर्म की कैपिटल ही गिवन नहीं है, तो आप किसको नई रेशियो में बांटोगे, फिर बैलेंसिंग फिगर कहाँ से आएगा। तो नए फर्म की कैपिटल को निकालने में ही एक स्टेप बढ़ जाता है। Step one, calculate new firm capital. तुम्हें अब नए फर्म कैपिटल क्वेश्चन में गिवन नहीं है, तुम्हें वो निकालना पड़ेगा। फिर कैलकुलेट न्यू फर्म कैपिटल। बच्चों एक मुझे बात बताना सोच समझ के, ये इसलिए बता रहा हूँ ताकि तुम भूलो ना। एबीसी तीन पार्टनर है, बी छोड़ के चला गया, तो अब मुझे बताओ नए फर्म में पार्टनर कौन कौन होंगे।
नए फर्म में पार्टनर कौन कौन होंगे? एबीसी तीन पार्टनर है, बी छोड़ के चला गया, तो नए फर्म में ए और सी पार्टनर्स होंगे, इनकी कैपिटल को जोड़ दिया जाए तो नए फर्म कैपिटल आ जाएगी। तो नए फर्म कैपिटल को निकालोगे कैसे? टू बैलेंस सी डी ए का plus two balance C D C का जोड़ दोगे, यही क्लास कहलाएगी, यही है न्यू फर्म कैपिटल, राइट, यही है new firm capital. Two balance C D A का और टू बैलेंस सी डी सी का, दोनों का क्लोजिंग बैलेंस आप ऐड दो, ऐड कर दोगे तो ये क्लास आ जाएगा नए फर्म की कैपिटल। तो नए फर्म कैपिटल कैसे निकालोगे? सी डी ए का, सी डी सी का, दोनों का क्लोजिंग बैलेंस जोड़ दो, आ गया न्यू फर्म कैपिटल। बाकी रेस्ट सारा का सारा सेम प्रोसेस है। Distribute it in new ratio, नए फर्म की कैपिटल को नई रेशियो में बांटोगे, वही आएगा टू बैलेंस सी डी। फिर step three, balancing figure will be adjusted through, balancing figure will be adjusted through cash और करंट अकाउंट, कैश और current account as the case may be. तो जो भी बैलेंसिंग फिगर है वो कैश और current account as the case may be, यानी बैलेंसिंग फिगर कैश में भी आ सकता है और करंट अकाउंट में, जैसा केस होगा वैसा केस हम लोग लिख देंगे। यानी कि केस वन और केस टू अगर आप देखो तो ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। इसमें केस टू में एक स्टेप एक्स्ट्रा बढ़ गया, बस तुमको नए फर्म कैपिटल को निकालना पड़ा। एडमिशन में क्या था, नए पार्टनर कैपिटल गिवन थी, और दूसरे में क्लास नए फर्म, फर्म की कैपिटल आपको निकालना पड़ा था, नए पार्टनर कैपिटल गिवन थी, नए पार्टनर कैपिटल निकाल रहे थे, वो ज़्यादा सिंपल था। इसमें क्या है कि नए फर्म कैपिटल निकाल लिया, फिर सेम सेम केस वन जैसा चलेगा, यहाँ पे बैलेंसिंग फिगर आएगा, समझ रहे हो बात को? यहाँ पे पहले आपने यहाँ बैलेंसिंग फिगर निकाला, फिर यहाँ पे क्लास बैलेंसिंग फिगर निकालोगे, दो बार बैलेंसिंग फिगर आएगा। एडमिशन में ऐसा नहीं होता। लेकिन एक और केस भी है, स्पेशल केस है, इसका बोलते हैं क्लास केस नंबर टू ए। तो कम चांस है एग्जामिनेशन में, लेकिन मैं तुम्हें समझा देता हूँ, अगर आ गया तो कर लेना। केस टू ए में क्या होता है, ये भी सेम, क्योंकि टू कैटेगरी का है, तो यहाँ भी here new firm capital is not given, यहाँ भी तुम्हें क्लास नए फर्म कैपिटल गिवन नहीं है, तो तुम्हारा step one, step one calculate new firm capital, calculate new firm capital, तो तुम्हें नए फर्म कैपिटल निकालना है। Step two, distribute it in new ratio, distribute it in, distribute it in new ratio, नए फर्म कैपिटल को नई रेशियो में बांटो। जब आप नई रेशियो में बांटोगे तो यही आएगा टू बैलेंस सी डी। फिर step three, Balancing figure will be, balancing figure will be adjusted through cash और current account as the case may be, as the case. तो अगर आप देखो तो तीनों के तीनों केस में फर्स्ट केस जैसा ही है, बस फर्स्ट केस में नए फर्म कैपिटल गिवन था तो आसान हो गया, एक स्टेप कम हो गया। सेकंड केस में तुमने नए फर्म कैपिटल दोनों की सीडी को जोड़ के निकाल लिया। तो थर्ड केस में नए फर्म कैपिटल कैसे निकालोगे बेटा, ध्यान समझना। केस नंबर थ्री वो केस है जहां पे क्वेश्चन कहता है कि पार्टनर्स अपने कैपिटल को प्रपोर्शनेट करेंगे, कैपिटल्स आर इन प्रपोर्शन पहली बात, और plus cash remains, cash remains, कुछ पैसे बचाएंगे। तुम पहचानोगे कैसे क्लास इस केस को जहां पे पार्टनर्स बोलेगा कि ये कुछ पैसे बचा रहे हैं, देयर कैपिटल आर इन प्रोपोर्शनेट और क्लास ये दस हजार बचाना चाहते हैं। देखो क्वेश्चन क्या कहेगा कि जो रिटायरिंग पार्टनर है उसको आप पे कर रहे हो इन सच अ वे, आप उस तरीके से सारा का सारा पे कर रहे हो ताकि आपकी कैपिटल प्रोपोर्शनेट भी हो जाए और कुछ पैसा भी आपके हाथ में बच जाए। तो समझ जाना क्लास, वो आपका केस नंबर टू ए पार्ट है। तो अब करें कैसे इस सिचुएशन में, सी डी ए का, सी डी सी का और लोन बी का, यानी कि तीनों चीजों को लेना है, तीनों का क्लोजिंग बैलेंस लेना है। इससे पहले केस में आपने सिर्फ दोनों पार्टनर का सीडी जोड़ा, नए फर्म कैपिटल आ गई। लेकिन अब तुम तीनों पार्टनर का सीडी जोड़ोगे, जितना पैसा बचाना चाहते हो, कैश इन हैंड रिमेन्स, तुम चाहते हो कि उसको पेमेंट करने के बाद भी हमारे पास इतना पैसा बचे, हमारी जेब खाली ना हो, वो जोड़ दो, माइनस कर दो cash already in balance sheet, cash जो भी बैलेंस शीट के अंदर दिख रहा है एसेट साइड वो माइनस कर दो। अब जो आएगा क्लास उसको बोलेंगे न्यू फर्म कैपिटल। मैं तीनों केस को एक बार रिवाइज करा देता हूं। सबसे फर्स्ट केस नए फर्म कैपिटल गिवन, ये गिवन है। सेकंड केस में दोनों की सीडी को जोड़ो ये आ जाएगा। तीसरे केस में तीनों की सीडी को जोड़ो, जो पैसा बचाना है वो प्लस करो, जितना ऑलरेडी है वो माइनस करो, अब जो आएगा ये आएगा नए फर्म कैपिटल, इसको नई रेशियो में बांट दो, वही टू बैलेंस सीडी, फिर balancing figure to cash by cash है टू करंट और बाई करंट अकाउंट। तो ये थे क्लास कंप्लीट एडजस्टमेंट ऑफ क्या। अब चलते हैं क्लास क्वेश्चन के ऊपर। तो मो, लीजा, मोनिका और निशा पार्टनर्स है क्लास, इनकी रेशियो जो है two by five, two by five, one by five है, ठीक है। लीजा, मोनिका और निशा लिखते हैं क्लास, लीजा, मोनिका, निशा ये पार्टनर्स हैं, ये नीचे लिख लेते हैं यहाँ पे, ये तो बहुत बड़ा फॉर्मेट है, यहाँ पे काफ़ी जगह बचेगी। लीजा, मोनिका, निशा रेशियो है टू टू वन, कितने class, two two one, two by five, two by five और वन बाई फाइव। अच्छा, अब इसमें लिखा हुआ है क्लास ये एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड डिस्ट्रीब्यूट नहीं होता कैपिटल में, ध्यान रखना। इसमें कुछ भी ऐसी चीज़ नहीं है जो पार्टनर्स के कैपिटल अकाउंट में डिस्ट्रीब्यूट की जाए, कुछ भी ऐसी चीज़ नहीं है जो पार्टनर्स के कैपिटल में अकाउंट में डिस्ट्रीब्यूट की जाए। ये क्लास आपका जो है वो फोर्टीन लाख है, ठीक है।
अच्छा नेक्स्ट इसमें लिखा गया है क्लास ऑन 31 मार्च 2019 Monica retire from the following remaining partner decide to carry on the business. इसमें कहीं भी नई रेशियो क्लास गिवन नहीं है, बस मोनिका रिटायर हो रही है, बस इतना लिखा है कि मोनिका छोड़ के जा रही है और कुछ भी लिखा नहीं है। तो मोनिका रिटायर हो रही है तो जो न्यू रेशियो बनेगी लीजा और निशा की वो बनेगी टू रेशियो वन। इसको छुपा लो टू वन, तो टू बाई थ्री यही न्यू रेशियो है और यही क्या है क्लास आपका गेनिंग रेशियो। अब सबसे पहले इस क्वेश्चन में आपको पूरे फर्म की गुडविल दी होगी, ये काम तुम्हें कर ही लेना है। पूरे फर्म की गुडविल जरूर दे रखी होगी, goodwill of the firm is valued 3 lakh और मोनिका, अ, की जो गुडविल है उसको एडजस्ट करेंगे लीसा और, अ, लीजा और निशा में, तो 3 लाख क्लास गुडविल है पूरे फर्म की, 3 लाख है। तो अगर आप ये जो मोनिका है इसका हिस्सा निकालोगे टू बाई फाइव, तो मोनिका का जो शेयर आएगा, मोनिका का जो शेयर आएगा वो 3 लाख का टू बाई फाइव आएगा। करना क्लास 3 लाख का two by five, 3 lakh into two divide by five, one lakh twenty thousand. इस वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड की जो आप एंट्री पास करोगे वो क्या करोगे, रिमेनिंग कौन कौन है class, L debit N debit to M, तो एम को कितना मिलेगा 1,20,000 रुपए, ठीक है। और gaining ratio two by three one by three, three से डिवाइड दोगे चा-, अस्सी और चालीस, कितना क्लास आएगा 80,000 और 40,000। L N to M, L में एन में लिखोगे to M, L M N, ये पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट है, क्रेडिट, यहाँ फॉर्मेट ऑलरेडी बना लिया मैंने, पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट डेबिट, ठीक है। अब सुनो पोस्टिंग कैसे करोगे क्लासेस की, देखो एल में एन में टू एम, एल में एम में, एल में और एन में टू एम, एल में और एन में टू एम, अस्सी चालीस, अस्सी और चालीस, और एम में लिखोगे बाई एल और by N capital account, capital account. M में कितना कितना क्लास आएगा 80 और 40, तो यानी कि एम को मिलता है 1,20,000 और एल और एन में भी कितना जाता है, एल से 80 जाता है, एन से 40। तो ये क्वेश्चन तो ये पॉइंट तो तुम्हें करना ही करना है, 100% आता है, चाहे जनरल एंट्री में आए चाहे क्लास, ये आएगा जरूरी है। इस तरह से आपने पोस्टिंग कर दी। अब इसके बाद सारी पोस्टिंग हो गई। अब ये देखते हैं लैंड बिल्डिंग अप्रिशिएट बाई 2,40,000, सीधा 2,40,000 से बढ़ गया लैंड बिल्डिंग, बहुत बड़ा फिगर है, बट कोई दिक्कत नहीं, हमें तो क्वेश्चन को करना है, जज नहीं करना उसको, कम है ज़्यादा है। बाई कितना बढ़ा है class, land and building increase by 2,40,000, by land and building कितने से इंक्रीज हो गया है 2,40,000 से, ठीक है।
फिफ्टी परसेंट और मशीनरी डेप्रिशिएट हुआ दस परसेंट से, तो मशीन डेप्रिशिएट हो गया, मशीन कितने का है, बारह लाख का, दस परसेंट से डेप्रिशिएट हो गया एक लाख बीस हजार, लिखो टू मशीनरी, मशीनरी डेप्रिशिएट हो गया दस परसेंट से, ठीक है। Next fifty percent stock taken over by the retiring partner at book value, fifty percent stock, stock है दस लाख का, फिफ्टी परसेंट ले गया पार्टनर, तो फिफ्टी परसेंट कितना बनेगा क्लास, पाँच लाख एम मोनिका ले गई, टू स्टॉक। कोई भी असेट पार्टनर ले जाता है तो एंट्री होती है partners capital account debit to asset account, simple सी बात है, पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में टू असेट यानी टू स्टॉक। अगर स्टॉक को कम में लिया होता तो घाटा होता, रीवैल्यूएशन में डेबिट दिखाते, स्टॉक को ज़्यादा लिया होता तो फायदा होता, रीवैल्यूएशन में क्रेडिट दिखाते, बट यहाँ स्टॉक को क्लास कम ज़्यादा पे लिया नहीं है, स्टॉक को बुक वैल्यू पे टेकन ओवर किया हुआ है, ठीक है, स्टॉक को बुक वैल्यू पे लिया है। डेटर्स पे प्रोविजन पाँच परसेंट का है, तो आप चेक करो क्लास, प्रोविजन डेटर्स आपको दे रखा है चार लाख, चार लाख का पाँच परसेंट कितना बनेगा, बीस हज़ार। कभी यहाँ देख लेना ऑलरेडी कोई प्रोविजन दे रखा हो, कई बार यहाँ से माइनस करके नहीं यहाँ दिया होता है, बट यहाँ नहीं दिया है, चार लाख है और जो प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट है वो पाँच परसेंट है, तो चार लाख का पाँच परसेंट कितना बनेगा, बीस हज़ार। रीवैल्यूएशन में लिखोगे twenty thousand to provision for doubtful debts. Goodwill का पॉइंट कर चुके हैं। अब देखो ये पॉइंट पढ़ के मुझे समझ आया कि ये क्वेश्चन एडजस्टमेंट ऑफ कैपिटल का है। तुम भी ये पॉइंट पढ़ोगे इस टाइप से, the capital of firm is fix twenty seven lakh which will be proportion to the new profit sharing ratio of Lisa Nisa for the purpose current account of the partners are open, prepare revaluation capital account. आपको बैलेंसिंग फिगर करंट अकाउंट लिखना है। इसमें क्वेश्चन क्या रहा है कि balancing figure will be adjusted through current account. और हमेशा पेपर में क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट को पहले अंडरलाइनिंग करना कि क्वेश्चन आपसे मांग क्या रहा है, क्वेश्चन आपसे पूछ क्या रहा है। कई बार क्वेश्चन कुछ पूछता है, आप कुछ लिखते हो, तो ऐसा नहीं करना, ठीक है। Prepare revaluation account and partners capital account, आपको रीवैल्यूएशन अकाउंट और आपको पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट बनाना है, ठीक है। तो चलो नए फर्म कैपिटल सत्ताईस लाख है, तो मैंने आपसे क्या कहा था, और इस क्वेश्चन में जो नई रेशियो है वो टू रेशियो वन है, तो आप यहाँ लिख दो to balance CD, to balance CD. नए फर्म की कैपिटल जो है वो सत्ताईस लाख है, नई रेशियो टू रेशियो वन है, तो अट्ठारह और नौ लाख आ जाएगा, इसका आंसर अट्ठारह लाख और इसका आंसर नौ लाख, खत्म। यानी कि आपने पहले ही सीडी को कैलकुलेट कर लिया, आपने जो क्लोजिंग बैलेंस है कैरिड डाउन है वो पहले ही कैलकुलेट कर लिया, बिना क्वेश्चन पूरा सॉल्व किया। यही तो केस वन की सिंप्लिसिटी है। नए फर्म कैपिटल गिवन है, नई रेशियो में बांट दो, वही to balance CD, balancing figure to cash और बाई कैश। बट इस क्वेश्चन में बैलेंसिंग फिगर आएगा टू करंट या बाई करंट। हमने सारे एडिशनल पॉइंट को पढ़ लिया एक करके, अब हमें बैलेंस शीट से देखना, कुछ भी बांटने के लिए यहाँ पे है नहीं। फोर्टीन फोर्टीन थ्री सिक्सटी का ओपनिंग बैलेंस है, फोर्टीन लाख फोर्टीन लाख थ्री सिक्सटी।
Fourteen lakh fourteen lakh three lakh sixty thousand. तो ये क्लास आएगा by balance BD, opening balance, ठीक है। इससे पहले तुमने रिवैल्यूएशन अकाउंट बनाया, इसकी टोटलिंग करो, ये हो गया दो चालीस, टू फोर्टी। और हर स्टेप के नंबर है, जितने स्टेप करेक्ट होंगे तुम्हें उतने नंबर मिलेंगे, तो घबराने की कोई बात नहीं है, स्टेप सारे सही होने चाहिए। टू फोर्टी माइनस करेंगे वन ट्वेंटी, फिर माइनस करेंगे ट्वेंटी, इट्स वन लाख। तो ये जो वन लाख का आ रहा है क्लास अमाउंट, इसको लिखेंगे to revaluation gain transfer to capital account of Lisa Monica Nisha. तो एक लाख का क्लास बैलेंस आ गया, दो चालीस में से एक चालीस घटाओगे तो एक लाख को डिवाइड दो पाँच से बीस, बीस इंटू दो चालीस, बीस इंटू दो चालीस, बीस इंटू एक बीस, ठीक है। तो इसको भेजो चालीस चालीस बीस, forty thousand, forty thousand, twenty thousand. किस नाम से आएगा? बाई री, अच्छा गेन आ रहा है ना, revaluation gain, by revaluation gain. हमने को कंप्लीट क्वेश्चन बना लिया, हर एक चीज हमने लिख ली। अब जो पार्टनर छोड़ के जा रहा है उसका बैलेंसिंग फिगर लोन में जाएगा। तो मोनिका का कैपिटल है fourteen lakh plus forty thousand plus eighty thousand plus forty thousand, it's fifteen lakh twenty thousand, and fourteen lakh plus forty thousand, fifteen lakh sixty thousand ना, fifteen lakh sixty thousand, fifteen lakh sixty thousand, fifteen lakh sixty thousand minus पाँच लाख, तो दस लाख साठ हज़ार का जो बैलेंस है, इसमें कुछ पेमेंट तो हो नहीं रही ना, जो छोड़ के मोनिका को कोई पेमेंट कैश वैश में हो रही हो, नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं लिखा है। सारा का सारा उठा के क्लास पंद्रह लाख साठ हज़ार टू मोनिका लोन अकाउंट, सारा का सारा उठाए क्लास मोनिका के लोन अकाउंट में डाल दो। कितना क्लास आएगा? दस लाख साठ हज़ार। अब इसका देखते हैं क्लास कितना बनेगा, अट्ठारह अस्सी, अट्ठारह लाख और ये अस्सी हज़ार, अट्ठारह लाख अस्सी, अट्ठारह लाख अस्सी हज़ार माइनस करेंगे चौदह लाख चालीस हज़ार, अठारह लाख अस्सी हज़ार माइनस चौदह लाख चालीस हज़ार, ये आएगा चार लाख चालीस हज़ार। तो बैलेंसिंग फिगर उन्होंने बोला जो भी एडजस्ट होगा वो करंट अकाउंट में एडजस्ट होगा। अगर मैं इसकी देखूं कैपिटल का, ये बड़ी है नौ चालीस है, नौ चालीस, नाइन लाख फोर्टी थाउजेंड माइनस कर दो क्लास नौ चालीस में से तीन साठ माइनस बीस, five sixty, five lakh sixty thousand, done, खत्म हो गया। तो यार इस तरीके से आपको पूरा का पूरा रीवैल्यूएशन अकाउंट, कैपिटल अकाउंट बनाना है। जितने ज़्यादा स्टेप्स करेक्ट होंगे उम्मीद है क्लास आपको उतने ही ज़्यादा नंबर आपको मिलेंगे, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्लास आते हैं नेक्स्ट पे।
अब ये क्लास अगले केस का क्वेश्चन है, इसमें एबीसी तीन पार्टनर है, ratio one by two, one by three, one by six. अगर आप डिनोमिनेटर मैच करो one by two, one by three, one by six, two को थ्री के सिक्स कैसे बनाएंगे, थ्री थ्री से, तो ये आएगा क्लास कितना, थ्री अपॉन सिक्स। इसको टू टू से करेंगे मल्टीप्लाई डिवाइड तो आएगा टू अपॉन सिक्स या one upon six. So ratio क्या है क्लास, थ्री रेशियो वन। इसमें डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए एक ही आइटम है class, general reserve, provident fund कभी डिस्ट्रीब्यूट नहीं होता। रेशियो इनकी थ्री टू वन है, कैपिटल दे रखी है। Goodwill is valued fifty four thousand, goodwill fifty four thousand, depreciation दस परसेंट का लगेगा मशीन पे, पेटेंट घट गया ट्वेंटी परसेंट से। एक ओल्ड फोटोकॉपियर मशीन है जिसको आपने छः सौ का बेच दिया, पहले आपने उसकी राइट ऑफ कर दिया था उसको। सी ने इन्वेस्टमेंट ले लिया पंद्रह आठ सौ में। A B decide to adjust their capital in proportion to their profit ratio by opening current account. अब इसमें क्लास जो बैलेंसिंग फिगर है वो करंट अकाउंट में आएगा, ऐसा उन्होंने बोला। प्रिपेयर रिवैल्यूएशन अकाउंट और कैपिटल अकाउंट। इसमें कहीं भी नहीं बोला है क्लास कि कुछ पैसे बचाने हैं, पार्टनर्स को कुछ पैसे बचाने हैं, इसमें कहीं भी नहीं बोला है। तो नॉर्मल क्वेश्चन है, बस आपने एडजस्टमेंट का सेकंड केस है, बिकॉज लास्ट लाइन लिखी हुई है इसके बारे में। फर्स्ट केस होता तो नए फर्म कैपिटल गिवन होती, तो ये सेकंड केस है। इस क्वेश्चन में एबीसी की रेशियो है थ्री टू वन और इसमें कहीं भी और कोई रेशियो दी हुई नहीं है। एबीसी की रेशियो थ्री टू वन है, A B C three two one, three by six, two by six, one by six. C जो है, सी रिटायर हो रहा है तो सी को हटा दो, ए और बी की थ्री रेशियो टू, यही न्यू रेशियो है, यही गेनिंग रेशियो है। फिर इसके बाद का काम, पूरे फर्म की गुडविल तुमको दी होती है। देखो पूरे फर्म की कितनी गुडविल दी गई है, गुडविल ऑफ द फर्म, पूरे फर्म की गुडविल आप चेक करो फिफ्टी फोर थाउजेंड, फिफ्टी फोर, पूरे फर्म की गुडविल आ गई फिफ्टी फोर थाउजेंड। आपको सी का शेयर निकालना है, सी शेयर ऑफ गुडविल पूरे फर्म की है फिफ्टी फोर थाउजेंड, सी का हिस्सा है वन बाई सिक्स, तो फिफ्टी फोर थाउजेंड का वन बाई सिक्स करोगे तो कितना क्लास आएगा, नौ हज़ार। फिफ्टी फोर थाउजेंड का वन बाई सिक्स जो कि बैलेंस बनेगा वो कितना आएगा, नौ हज़ार। और एंट्री क्या करते हैं, रिमेनिंग टू रिटायरिंग, तो रिमेनिंग कौन कौन है, ए बी छोड़ के जा रहा है सी, सी को मिलेगा nine thousand, gaining ratio three ratio two है, नाइन थाउजेंड का थ्री बाई फाइव ये बनेगा फिफ्टी फोर हंड्रेड, और नाइन थाउजेंड का टू बाई फाइव ये बनेगा थर्टी सिक्स हंड्रेड। ये गुडविल की एक एंट्री हमने पास कर दी। जैसा क्वेश्चन कह रहा था गुडविल फिफ्टी फोर थाउजेंड है, हमने वैसी एंट्री पास कर दी। ए बी टू सी, तो पा-, पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट बनाते हैं। सबसे पहले revaluation account, revaluation account credit amount particulars, amount particulars, ठीक है, debit A B C partners capital account, partners capital account A B C, एक ही लाइन रह गई, ए बी सी, ठीक है, ये हो गया। अब सबसे पहले पोस्टिंग करते हैं, जो गुडविल की पोस्टिंग है, ए में बी में टू सी, ए में बी में टू सी, ए में और बी में लिखो टू सी, ए में और बी में टू सी, सी में लिखो by A by B, C में लिखो by A by B, fifty four hundred और थर्टी सिक्स हंड्रेड, पाँच तीन आठ एक नौ, ठीक है। तो ये हो गया क्लास यहाँ तक। उसके बाद डेप्रिसिएशन लग रहा है मशीन पे दस परसेंट, मशीन पे दस परसेंट, मशीन है अट्ठावन हज़ार, फिफ्टी एट थाउजेंड, दस परसेंट बनेगा fifty eight hundred. To machinery, machinery की वैल्यू कम हो गई फिफ्टी एट हंड्रेड से, तो रिवैल्यूएशन में नुकसान। नेक्स्ट पॉइंट है patents to be reduce by twenty percent, patents twenty percent से कम हो गया, पाँच हज़ार का ट्वेंटी परसेंट कितना बनेगा, हज़ार। Two patents, two patents, patents twenty percent से कम हो गया, जो ये कितना है क्लास, हज़ार है, टू पेटेंट्स। एक ओल्ड फोटोकॉपियर मशीन है, छः सौ का बेच दिया, वो राइट ऑफ हो गया तो, तो फायदा हो गया भाई। ओल्ड फोटोकॉपियर मशीन, पहले तो आपने उसका नाम मिटा ही दिया था, उसको जीरो समझ रहे थे आप, आज आपने छः सौ का बेच दिया तो फायदा हो गया भाई। फोटोकॉपियर मशीन आपने उसको बेच दिया कितने में, छः सौ में। और आगे लिखा है क्लास सी ने इन्वेस्टमेंट ले ली पंद्रह आठ सौ की। कोई भी पार्टनर किसी भी एसेट को टेक ओवर करेगा तो पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में लिखो टू इन्वेस्टमेंट्स पंद्रह आठ सौ, टू इन्वेस्टमेंट्स सी ने ले लिया पंद्रह आठ सौ। बट चेक कर लो वो था कितने का इन्वेस्टमेंट, इन्वेस्टमेंट यहाँ पे है दस हज़ार का, ले गया पंद्रह हज़ार आठ सौ में, तो पाँच आठ सौ का फायदा हो गया, उसको रीवैल्यूएशन में आपने भेजना है बाई, ये आएगा पाँच आठ सौ इन्वेस्टमेंट्स। भाई पंद्रह हज़ार दस हज़ार की चीज़ को कोई अगर पंद्रह हज़ार आठ सौ में ले ले तो पाँच आठ सौ का फ़ायदा हो गया, ठीक है। सारे पॉइंट्स हो गया, सब कुछ अच्छे से कवर हो गया। जनरल रिजर्व और कैपिटल अकाउंट है, जनरल रिजर्व नौ हज़ार का है, बांट देंगे क्लास नौ हज़ार को, by general reserve, by general reserve नौ हज़ार है, छः से डिवाइड दोगे पंद्रह सौ, पंद्रह इंटू तीन पैंतालीस सौ, पंद्रह इंटू दो तीन हज़ार, पंद्रह इंटू एक पंद्रह सौ। Opening balance by balance B D, कितना कितना ओपनिंग बैलेंस है, sixty, forty six, five hundred forty, sixty, forty six, five hundred और forty thousand, sixty, forty six, five hundred और फोर्टी थाउजेंड, ठीक है। जनरल रिजर्व भी हो गया, हर एक चीज़ क्लास हमने कंप्लीट कर दिया। अब आप रिवैल्यूएशन की टोटलिंग करो, गेन लॉस निकालो, ये आएगा सिक्सटी एट हंड्रेड, ये आएगा sixty eight hundred, sixty eight hundred, sixty eight hundred में से घटा दोगे फिफ्टी एट हंड्रेड और माइनस छः सौ, तो ये चार सौ रुपये का बैलेंस को ला रहा है बाई Revaluation loss transfer to. जितने ज़्यादा स्टेप आप तसल्ली से ठंडे दिमाग से एग्जामिनेशन में करोगे ना, उतना ही ज़्यादा क्लास आपको फायदा होगा। A B C ratio three to one है, बांटो class, A B C three two one है, चार सौ को छः से डिवाइड दो, ये आएगा सिक्स सेवन इंटू थ्री दो सौ, और ये ऑब्वियसली क्लास कितना आएगा one thirty three, one thirty three, done. तो ये लिख लो लॉस को दो सौ one thirty three sixty seven, दो सौ टू रिवैल्यूएशन लॉस। तो ओपनिंग बैलेंस भी हो गया, डिस्ट्रीब्यूबल आइटम भी हो गया, गुडविल की एंट्री हो गई, इन्वेस्टमेंट टेक ओवर किया, लॉस गेन भी हो गया, सारी चीज़ें आप लोगों ने कर ली। अब आप क्या करोगे, ध्यान से समझना केस नंबर टू कैसे करते हैं। केस नंबर टू सीख लो, नहीं तो दिक्कत होगी बाद में। आप जो छोड़ के जा रहा है पहले उसका लोन डाल दो। जो छोड़ के जा रहा है वो आखिरी वाला पार्टनर है, forty thousand, fifteen hundred, fifty four hundred, thirty six hundred, fifty thousand five hundred, ठीक है, फिफ्टी थाउजेंड फाइव हंड्रेड माइनस करेंगे सिक्सटी सेवन, माइनस करेंगे पंद्रह आठ सौ, ये आ गया three four six, three four six three three, to C's loan account. ये क्लास जो बैलेंसिंग फिगर है वो आएगा टू सीज लोन अकाउंट, और जो बाकी दोनों का आंसर आएगा वो आएगा टू बैलेंस सी डी। ये जो क्लोजिंग बैलेंस है बाकी दो का वो किस नाम से आएगा, टू बैलेंस सी डी के नाम से। तो forty six thousand five hundred plus three thousand ये आएगा forty nine thousand five hundred. और एक सेकंड, आप यहाँ लिखना मत इसको, forty nine thousand five hundred minus करेंगे thirty six hundred minus one thirty three, ये आ गया क्लोजिंग बैलेंस ऑफ, लिखोगे क्लोजिंग बैलेंस ऑफ बी और closing balance of A. B का क्लोजिंग बैलेंस है four five seven six seven, ये क्लास इसका बैलेंसिंग फिगर है। और अगर मैं इसका ए का देखूं sixty thousand, forty five hundred, sixty four five hundred minus fifty four hundred minus two hundred, ये आ गया क्लास आपका sixty four five hundred minus two hundred, ये आ गया fifty eight thousand nine hundred. मैंने आपसे क्या कहा था, अगर नए फर्म की कैपिटल गिवन नहीं है दोनों की सीडी को जोड़ दो। लो मैंने दोनों की सीडी को जोड़ दिया फोर फाइव सेवन सिक्स सेवन, दोनों की सीडी को जोड़ दिया, ये आएगी क्लास न्यू फर्म कैपिटल। अब इस नए फर्म की कैपिटल को आप नई रेशियो में बांटोगे, किस किस में, ए में और बी में। ए बी की नई रेशियो कितनी है चेक करो क्लास, ए बी की नई रेशियो ये है थ्री रेशियो टू, ए और बी में थ्री रेशियो टू बांटोगे class, into three by five, six two eight double zero और one zero four six six seven का टू बाई फाइव, ये आएगा फोर वन एट सिक्स सेवन और सिक्सटी टू एट हंड्रेड। ये ऐड करें क्लास, ये आपका आ जाएगा correct answer four one eight six seven और सिक्सटी टू एट हंड्रेड। यहाँ लिख दो to balance CD sixty two thousand eight hundred, four one eight six seven, four one eight six seven. यानी कि सीडी जो है आपको वर्किंग नोट से लिखना है, सीडी को डायरेक्टली सीडी नहीं लिखोगे। यही मेहनत का काम है केस नंबर टू में। बस केस नंबर वन आसान था, गिवन था, नरेशन बांट दिया। इसमें क्या है, पहले तुमने सीडी यहाँ निकाला, यहाँ निकाल के लिखा वर्किंग नोट में, दोनों की सीडी को जोड़ा, नई रेशियो बनाई, फिर इसको नई रेशियो में क्लास क्या किया आपने बांट दिया, खत्म बात। अगर देखोगे sixty two thousand eight hundred plus two hundred plus fifty four hundred, ये आ गया सिक्सटी एट थाउजेंड फोर हंड्रेड। और क्वेश्चन कह रहा है कि जो बैलेंसिंग फिगर है वो करंट अकाउंट में आएगा, तो करंट अकाउंट में लिख देंगे जो बैलेंसिंग फिगर है थर्टी नाइन हंड्रेड। ये जो थर्टी नाइन हंड्रेड है क्लास लिखोगे by A's current account, by A's current account. अगर मैं बी की बात करूं तो forty six thousand five hundred plus three thousand, forty nine thousand five hundred, ये साइड बड़ी है फोर्टी नाइन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। और ये किसका करंट अकाउंट है, ए का। और यहाँ जो बैलेंस आएगा class minus four one eight six seven minus thirty six hundred minus one thirty three, thirty nine hundred. ये भी थर्टी नाइन हंड्रेड का बैलेंस आ रहा है, ये किस नाम से आएगा, टू बीस करंट अकाउंट। जो भी बैलेंसिंग फिगर है वो करंट अकाउंट में डाल दो। हो गया क्लास, काम खत्म। इस तरीके से क्लास पूरा का पूरा हर चीज का। अच्छा, अगर यही केस नंबर टू का ए होता, क्वेश्चन कहता कुछ पैसे बचाने हैं, कैपिटल आर इन प्रोपोर्शनेट, तो तीनों की सीडी को जोड़ते, मतलब जो सी का लोन है, सी को जो पेमेंट दे रहे हो, जो भी सी का बैलेंसिंग फिगर है वो भी जोड़ते, जितना पैसा बचाना हो प्लस करते, जितना ऑलरेडी बैलेंस शीट में माइनस करते, फिर जो आता वो आता नई फर्म कैपिटल, फिर उसे नई रेशियो में बांटते टू बैलेंस सीडी, फिर उसको यहाँ लिखते balancing figure to cash by cash या टू करंट और बाई करंट। दो दो बार सीडी निकालना पड़ जाता है, ये थोड़ा मेहनत का काम है इसके अंदर, राइट। फाइनली क्लास एडमिशन भी हो गया, रिटायरमेंट भी अच्छे से खत्म हो गया। उम्मीद है क्लास आप लोगों ने SPCC ऐप पे जो मॉक टेस्ट है उसको बनाना स्टार्ट कर दिया है, उसी सारे क्वेश्चन को ग्रैप्स करना शुरू कर दिया है। तीन घंटा बिल्कुल क्लास आपने टाइम बना के बैठना है, तीन घंटा, ताकि तीन घंटे में अच्छे से पूरा पेपर सॉल्व कर सको। पंद्रह मिनट एक्स्ट्रा लो, हो सके तो पाँच दस मिनट एक्स्ट्रा ले लो, कोई प्रॉब्लम नहीं, बट तुम्हारा आंसर बिल्कुल सही होना चाहिए। तुम घर पे कितने भी सीरियसली बैठे रहो, तुम थोड़ा बहुत टाइम वेस्ट कर दोगे, इसलिए बोल रहा हूँ पाँच दस मिनट फालतू भी ले लो, बट पेपर में टाइम वेस्ट नहीं होता क्लास, वहाँ पे तो मजबूर हो आप, वहाँ पे जाके भी टाइम वेस्ट नहीं कर सकते, ठीक है। तो बताना कैसा लगा क्लास ये वन शॉट। मैं क्लास ये तीसरी बार करा रहा हूँ चैप्टर्स को वन शॉट, पहले भी मैं डिटेल में कराया, फिर वन शॉट आया, फिर से वन शॉट आ रहा है। ये सिर्फ स्पेसिफिक रिवीजन है बिफोर एग्जाम के लिए, ताकि आप एग्जामिनेशन से पहले एक कंप्लीट रिवीजन ले सको। उम्मीद है क्लास वीडियो अच्छी लगेगी, सीखने को मिला होगा। शेयर करना अपने सारे दोस्तों में। इस टाइम मुझे बहुत ज़्यादा सपोर्ट की जरूरत है आपसे, प्लीज़ यार सपोर्ट करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में क्लास, तब तक take care, bye, God bless you.